खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और ABP News को सब्सक्राइब कीजिए।
कांग्रेस वर्किंग कमेटी की बैठक में आज हुआ क्या, रणदीप सुरजेवाला प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बता रहे, सीधा वहीं का रुख।
जिसमें लगभग सभी कांग्रेस कार्य समिति के सदस्यों ने अपने विचार रखे, समेत कांग्रेस अध्यक्ष श्री राहुल गांधी के। एक प्रस्ताव कांग्रेस कार्य समिति ने पारित किया है। मैं पहले उसका हिंदी रूपांतर आपके समक्ष, अ, पढ़कर बताऊंगा और इंग्लिश रूपांतर के सी वेणुगोपाल जी बताएंगे और उसके बाद एंटनी साहब और आज़ाद साहब और हम सब आपके प्रश्न लेंगे। कांग्रेस कार्य समिति का प्रस्ताव 25 मई 2019। कांग्रेस कार्य समिति 2019 लोकसभा चुनाव के जनादेश को विनम्रता से स्वीकार करती है। कांग्रेस कार्य समिति 12 करोड़ 13 लाख साहसी व सजग मतदाताओं का को धन्यवाद देती है, जिन्होंने कांग्रेस पार्टी में अपना विश्वास व्यक्त किया। कांग्रेस पार्टी एक जिम्मेदार व सकारात्मक विपक्ष के रूप में अपना कर्तव्य निभाएगी और देशवासियों की समस्याओं को सामने रख उनके प्रति सरकार की जवाबदेही सुनिश्चित करेगी। कांग्रेस कार्य समिति कांग्रेस अध्यक्ष, पार्टी के पदाधिकारियों व नेताओं, पार्टी कार्यकर्ताओं तथा कांग्रेस प्रत्याशियों के प्रति आभार व्यक्त करती है, जिन्होंने चुनावी अभियान की चुनौतीपूर्ण परिस्थितियों में कड़ा संघर्ष करते हुए दिन रात जमीनी मेहनत की। कांग्रेस कार्य समिति हमारे सभी सहयोगी दलों व उनके नेतृत्व को धन्यवाद देती है, जिन्होंने इस सैद्धांतिक लड़ाई में कांग्रेस पार्टी का साथ दिया। कांग्रेस अध्यक्ष श्री राहुल गांधी ने कांग्रेस कार्य समिति के सम्मुख अध्यक्ष पद से अपने इस्तीफे की पेशकश की, मगर कार्य समिति के सदस्यों ने सर्वसम्मति व एक स्वर से इसे खारिज करते हुए कांग्रेस अध्यक्ष को आह्वान किया कि प्रतिकूल व चुनौतीपूर्ण परिस्थितियों में पार्टी को श्री राहुल गांधी के नेतृत्व व मार्गदर्शन की आवश्यकता है। कांग्रेस कार्य समिति ने कांग्रेस अध्यक्ष श्री राहुल गांधी को देश के युवाओं, किसानों, महिलाओं, अनुसूचित जाति, जनजाति, पिछड़ा वर्गों, गरीबों, अल्पसंख्यकों, शोषितों व वंचितों की समस्याओं के लिए आगे बढ़कर जूझने का आग्रह किया।
कांग्रेस कार्य समिति उन चुनौतियों, विफलताओं और कमियों को स्वीकार करती है जिनकी वजह से प्रतिकूल जनादेश आया। कांग्रेस कार्य समिति पार्टी के हर स्तर पर संपूर्ण आत्मचिंतन के साथ-साथ कांग्रेस अध्यक्ष को अधिकृत करती है कि वो पार्टी के संगठनात्मक ढांचे में आमूलचूल परिवर्तन एवं विस्तृत पुनर्संरचना करें। इसके लिए योजना जल्द से जल्द लागू की जाए। कांग्रेस पार्टी ने चुनाव हारा है, लेकिन हमारा अदम्य साहस, हमारी संघर्ष की भावना और हमारे सिद्धांतों के प्रति हमारी प्रतिबद्धता पहले से मजबूत है। कांग्रेस पार्टी नफरत और विभाजन की ताकतों से लोहा लेने के लिए सदैव कटिबद्ध है। कांग्रेस कार्य समिति ने देश के समक्ष मौजूदा समय में अनेकों चुनौतियों का संज्ञान लिया, जिनका हल नई सरकार को ढूंढना है। ईरान पर प्रतिबंध लगने के बाद तेल की बढ़ती कीमतें एवं बढ़ती महंगाई एक बड़ी समस्या है। बैंकिंग प्रणाली गंभीर स्थिति में है और एनपीए पिछले पांच सालों में अनियंत्रित तरीके से बढ़कर 12 लाख करोड़ रुपए तक पहुंच गए, जिससे बैंकों की स्थिरता खतरे में है। एनबीएफसी, जिनमें लोगों की मेहनत की कमाई जमा है, उनकी आर्थिक स्थिरता पर गंभीर सवाल खड़े हैं। निजी निवेश की कमी और कंज्यूमर गुड्स की बिक्री में तीव्र गिरावट के साथ अर्थव्यवस्था में मंदी का संकट मंडरा रहा है। नौकरियों के संकट का कोई समाधान नहीं निकल रहा, जिससे युवाओं का भविष्य खतरे में है। आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, महाराष्ट्र और कर्नाटक जैसे कई राज्यों में सूखे की स्थिति के कारण देश में कृषि संकट और बढ़ता जा रहा है। हमारी संस्थाएं भारत के संवैधानिक लोकतंत्र की पहचान हैं, पर आज उनकी निष्पक्षता व अखंडता पर खतरे के बादल मंडरा रहे हैं। देश में सामाजिक सद्भाव व भाईचारे पर लगातार आक्रमण हो रहा है। कांग्रेस कार्य समिति ने संज्ञान लिया कि इन मुद्दों पर अगली सरकार द्वारा तत्काल ध्यान दिए जाने की आवश्यकता है। भारतीय जनता पार्टी की सरकार की जिम्मेदारी और जवाबदेही है कि देश के समक्ष इन समस्याओं का तत्काल समाधान किया जाए। कांग्रेस पार्टी इन समस्याओं का समाधान करने में सकारात्मक और सहयोगात्मक भूमिका अदा करेगी। कांग्रेस कार्य समिति को उम्मीद है कि केंद्र की भाजपा सरकार इन समस्याओं को सर्वोच्च प्राथमिकता से सुलझाएगी। मैं अब अनुरोध करूंगा वेणुगोपाल जी से कि वो इस प्रस्ताव का अंग्रेजी रूपांतर आपको पढ़कर सुनाएंगे।
CWC resolution with, almo- with utmost humility, with
CWC की बैठक में जो भी फैसले लिए गए हैं वो आपको रणदीप सुरजेवाला अभी बता रहे थे। जो सबसे बड़ी बात है जिसके बारे में आप जानना चाह रहे थे, जिसे सुबह से लेकर सस्पेंस के नजरिए से देखा जा रहा था कि हो क्या रहा है, वो बात अब क्लियर कर दी है सुरजेवाला ने। राहुल गांधी ने अपना इस्तीफा पेश किया सीडब्ल्यूसी की उस बैठक में, लेकिन उस इस्तीफे को ठुकरा दिया गया है। संगठन में बदलाव की बात कही गई है, विभाजनकारी ताकतों से लड़ेगी कांग्रेस। जो नए वोटर्स एक करोड़ के आसपास जुड़े हैं उनका धन्यवाद रणदीप सुरजेवाला ने दिया, कार्यकर्ताओं का धन्यवाद रणदीप सुरजेवाला ने दिया। लेकिन सूत्र हमें यह भी बता रहे हैं कि राहुल गांधी ने इस्तीफे की पेशकश की, वो एडमेंट थे, यानी वो ये चाहते थे कि उनका इस्तीफा ले लिया जाए, उसके बावजूद सीडब्ल्यूसी में इस फैसले को, इस पेशकश को ठुकरा दिया गया है। आदेश रावल मेरे सहयोगी इस वक्त मेरे साथ जुड़ गए, उनका रुख करते हैं। आदेश, ये तो वो ऑफिशियल आधिकारिक भाषा थी जो रणदीप सुरजेवाला ने तीन लाइनों में बता दी इस्तीफे को लेकर राहुल गांधी के, लेकिन सुबह से आप जानते हैं, पहले खबर आई कि उन्होंने इस्तीफे की पेशकश की, फिर रणदीप सुरजेवाला ने कहा नहीं भाई ऐसा नहीं हुआ है, वो आखिर में बोलेंगे। अब राहुल गांधी के इस्तीफे की पेशकश खुद आधिकारिक तौर पर रणदीप कह रहे हैं। ये बताइए हुआ क्या है अंदर?
रुबिका, जब हमने पहले बताया था अपने दर्शकों को कि उन्होंने इस्तीफे की पेशकश की है तब भी ठीक था और कांग्रेस पार्टी ने इसको नकारा, कहा कि नहीं ऐसा नहीं है। और अब अब आधिकारिक तौर पर कांग्रेस पार्टी खुद मान रही है कि हाँ, राहुल गांधी ने इस्तीफे की पेशकश की है। दरअसल राहुल गांधी ने मीटिंग में ये कहा कि मैं कांग्रेस अध्यक्ष के रूप में अब काम करना नहीं चाहता, पार्टी मेरे लिए कोई भी रोल तय कर सकती है। राहुल गांधी ने अपनी तरफ से चार विकल्प दिए हैं, जिनमें से पहला विकल्प है उन्होंने कहा कि वो लोकसभा के नेता बनने के लिए तैयार है, लेकिन कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष नहीं रहेंगे, वो उस बात पर अड़े हुए हैं। और यही बात वो तेईस तारीख को जिस दिन नतीजे आए थे, जिस दिन कांग्रेस पार्टी के हिस्से में बावन सीट आई थी, उस दिन उन्होंने तय कर लिया था कि वो कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष नहीं रहेंगे। उन्होंने मीटिंग में यह भी कहा कि कहीं आप लोग मेरे बाद प्रियंका गांधी का नाम मत लेना, क्योंकि मैं चाहता हूं कि कोई गांधी परिवार के अलावा के जो दूसरे जो पार्टी में लोग हैं वो पार्टी के अध्यक्ष बने, और वो अपनी इस बात पे अड़े हुए हैं। और आखिरी में जब वो बोले, अपनी बात बोल के वो निकल गए, और उसके ठीक पीछे पीछे प्रियंका गांधी उनको उनको मतलब अप्रोच करना चाहती थी, उनसे बात करना चाहती थी, लेकिन वो नहीं रुके, अपनी बात कह के चले गए। यानी अब फाइनल है। सोनिया गांधी को कुछ लोगों ने कहा कि आप समझाइए, तो उन्होंने कहा कि मैं कुछ नहीं कर सकती, ये फैसला राहुल गांधी का है। फिर पी चिदम्बरम ने ये बात कही कि देखिए आप वायनाड से जीत के आए हैं, साउथ के लोगों में गलत मैसेज जाएगा, तो थोड़े से भावुक भी वो हो गए थे। लेकिन आ, कुल मिला के निचोड़ ये है कि कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी, मतलब अब राहुल गांधी कांग्रेस अध्यक्ष नहीं रहेंगे, उन्होंने ये तय कर लिया है। और अभी जो ये हो रहा है, जितनी भी ये जितनी भी ये मीटिंग्स चल रही हैं, सब दिखावा है। उनको मनाने की पूरी कोशिश दो दिन में हुई, लेकिन राहुल गांधी नहीं मान रहे हैं। वो कह रहे हैं कि जिस हिसाब से मैंने लड़ाई लड़ी पिछले पांच साल में, जनता ने उसे स्वीकार नहीं किया, मैं अब कांग्रेस अध्यक्ष नहीं रहूंगा। रूबिका
आदेश, आप कह रहे हैं कि वो कांग्रेस अध्यक्ष नहीं रहना चाहते हैं। रणदीप सुरजेवाला आधिकारिक तौर पर कह रहे हैं कि उन्होंने इस्तीफा पेश किया, लेकिन उस इस्तीफे को ठुकरा दिया गया है।
जी
अब अभी हम कहां खड़े हैं? राहुल गांधी कांग्रेस के अध्यक्ष हैं कि नहीं हैं?
देखिए, कांग्रेस पार्टी के पास इसके अलावा बोलने का कोई और विकल्प नहीं है कि वो बताएं तो जनता को बताएं क्या कि कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने अपना पद छोड़ दिया है। वो अपनी बात पे अड़े हुए हैं, लेकिन सब लोगों ने उनको, उनको मनाने की कोशिश की और ये कहा कि नहीं, आप कंटिन्यू कीजिए, आपने लड़ाई लड़ी है मोदी के खिलाफ पांच साल, आपने जनता के मुद्दे उठाए हैं, लेकिन उन्होंने ये बात नहीं मानी। उनका कहना है कि आ, मैं नंबर्स नहीं ला पाया, जनता ने नकार दिया है कांग्रेस पार्टी को, और नेता मैं था तो जिम्मेदारी मेरी है। अब ये जो हो रहा है, जितने भी ये जितनी भी ये मीटिंग्स हो रही है कांग्रेस वर्किंग कमेटी की, जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है, बड़े बड़े लोग बैठे हैं।
आदेश, एक बात बताइए, क्या वो प्रियंका गांधी की बात बहुत सुनते हैं? हाँ आदेश, आप भी जानते हैं, वो प्रियंका गांधी की बात बहुत सुनते हैं। प्रियंका गांधी कह रही हैं कि ये जो पूरा का पूरा माहौल और दबाव bjp की तरफ से बनाया जा रहा है, हम उस, हमें उस चक्कर में नहीं फंसना चाहिए।
जी
अगर राहुल गांधी इस्तीफा दे देते हैं तो bjp कामयाब हो जाएगी।
हम्म
क्या, क्या प्रियंका गांधी ने ऐसी बात कही थी वहां सीडब्ल्यूसी में? सूत्र आपके बता रहे हैं ऐसा?
नहीं नहीं, प्रियंका गांधी ने ये बात कही कि जो असली मुद्दे थे उनके ऊपर चुनाव नहीं हुआ और असली मुद्दों को bjp दबाने में कामयाब रही, और हम असली मुद्दों की बात करते हैं, लेकिन असली मुद्दों मुद्दे जनता समझ नहीं पाई, तो इसलिए मैं चाहती हूँ। और जब कांग्रेस वर्किंग कमेटी की मीटिंग शुरू हुई थी, उससे पहले प्रियंका गांधी, डॉक्टर मनमोहन सिंह ने अलग से राहुल गांधी से बात की थी पांच मिनट तक और समझाने की कोशिश की थी कि आप ऐसा कदम मत उठाइएगा, लेकिन फाइनली उन्होंने ये कहा कि मैं कांग्रेस अध्यक्ष पद पर नहीं रहूंगा। चार विकल्प पार्टी को दिए हैं, एक विकल्प है कि वो लोकसभा के नेता बनने के लिए राजी हैं। उन्होंने ये भी कहा कि मैं पार्टी के लिए काम करूंगा, लेकिन गांधी परिवार से अब कोई अध्यक्ष नहीं बनेगा। उन्होंने प्रियंका गांधी के लिए भी पहले से बोल दिया कि ऐसा आप लोग प्रियंका गांधी का नाम मत लीजिएगा। तो अब पार्टी को यह तय करना है कि वो किस जो गांधी परिवार में नहीं है, जो कौन से ऐसे सीनियर नेता हैं जिनके नाम पे विचार हो सकता है और किसको पार्टी की कमान मिल सकती है। रूबिका,
तो आदेश, इस आधिकारिक प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद भी स्थिति जस की तस है, हम ये कह सकते हैं, क्योंकि सुबह यही खबर आ रही थी कि राहुल गांधी अड़े हुए हैं, वो ये कह रहे हैं कि मैंने इस्तीफा दे दिया है। सीडब्ल्यूसी के मेंबर्स अड़े हुए हैं कि हम इस्तीफा नहीं ले रहे हैं, लेकिन अभी भी किसी कंक्लूजन पर नहीं पहुंच पाए हैं। आदेश, कंक्लूजन पर नहीं पहुंच पाए है ना?
देखिए रूबी का बात पता क्या है, जिस दिन नतीजे आए थे राहुल गांधी ने तभी तय कर लिया था कि वो इस्तीफा देना चाहते हैं। सोनिया गांधी ने और बाकी सीनियर नेताओं ने कहा कि आप ऐसा मत करिए, एक प्लेटफॉर्म है, कांग्रेस वर्किंग कमेटी में आप बात कर रखिएगा अपनी। तो दो दिन तक वो रुके, आज वो बैठक हुई, उन्होंने फिर वही बात कही कि मुझे कंटिन्यू नहीं करना है, मुझे अध्यक्ष नहीं रहना है और अब आप लोग फैसला कर लीजिए मुझे किस रोल में पार्टी के लिए काम करना है।
हम्म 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 हम्म
हाँ, मैं पार्टी के लिए काम करूंगा, विचारधारा के लिए काम करूंगा, लेकिन मैं कांग्रेस अध्यक्ष के रूप में काम नहीं करूंगा।
हम्म।
तो इस, इस पे कंक्लूजन बिल्कुल साफ है, इसका रिजल्ट साफ है कि आखिर होने वाला क्या है, राहुल गांधी चाहते क्या है। उन्होंने अपनी बहन के लिए मना कर दिया कि उनको भी मत बनाइए। तो ये, ये जो औपचारिकताएं हो रही हैं ये होने दीजिए, लेकिन फैसला साफ है, राहुल गांधी अब अध्यक्ष पद पे नहीं रहेंगे कांग्रेस पार्टी।
ठीक है आदर्श, आदर्श हमें, हमें फिर इंतजार करना होगा राहुल गांधी के आधिकारिक बयान का। भाई कांग्रेस की सीडब्ल्यूसी की बैठक में क्या हुआ ये हो गया क्लियर। अब राहुल गांधी क्या कहते हैं इस पर हम नजर बनाए रखेंगे। आदर्श, बहुत बहुत शुक्रिया अपडेट देने के लिए। अभी आप दो तस्वीरें देख रहे थे, यही इस वक्त हिंदुस्तान की तस्वीर है। लोकसभा चुनाव के नतीजे आने के बाद एक लीडर राहुल गांधी कांग्रेस पार्टी के, जो हार की जिम्मेदारी लेते हुए अध्यक्ष पद से इस्तीफा सौंप चुके हैं, अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे चुके हैं, और दूसरी तरीफ, तरफ जो है वो है देश के प्रधानमंत्री राहुल गांधी, माफ कीजिएगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। अभी प्रधानमंत्री नहीं है, इसलिए नहीं क्योंकि उनको शपथ लेनी है। bjp कैंप में जश्न का माहौल है, कांग्रेस के कैंप में मायूसी छाई हुई है। आज कुछ देर में जहां एनडीए के सांसद एक बार फिर से मोदी को पीएम पद के लिए चुनेंगे, वहीं दूसरी तरफ राहुल गांधी के इस्तीफे को लेकर तस्वीर साफ नहीं है। ये कहानी है देश के दो नेताओं की। एक नेता मोदी हैं जो फिर से प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं, दूसरे नेता राहुल हैं जो हार की जिम्मेदारी लेकर कांग्रेस अध्यक्ष पद छोड़ना चाहते हैं। तो रात आठ बजे सरकार का दावा पेश करेंगे मोदी, राष्ट्रपति से मिलकर सरकार पेश करेंगे सेंट्रल हॉल में। एक बार फिर से वही तस्वीर आपको दिखाई देगी जहां पर बहुमत में bjp की सरकार, एनडीए के बाकी साथी सांसद चुनेंगे अपने नेता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को, प्रधानमंत्री के तौर पर नरेंद्र मोदी को। ये तस्वीरें आप देखिए जो पहुंचेंगे आज नए नवेले सांसद वहां सेंट्रल हॉल में, इनफैक्ट पहुंच रहे हैं। ये तस्वीरें देखिए, रीटा बहुगुणा जोशी कांग्रेस छोड़कर इस बार bjp की एमपी बन के पहुंचेंगी। राधा मोहन सिंह को आपने देखा, किरण खेर विक्ट्री साइन दिखाते हुए, ये सब पहुंच चुके हैं। ये सरकार राज टू की तस्वीर आप देख रहे हैं। जो खास मेहमान हमारे साथ बने हुए हैं उनसे आपका तारुफ करवा देती हूँ। हमारे साथ मोनिका अरोड़ा है, हमारे साथ शहजाद पूनावाला है, हमारे साथ प्रदीप सिंह जी हैं, हमारे साथ अभय दुबे जी हैं और हमारे साथ राखी जी हैं। आप जानते हैं काफ़ी लंबे अरसे से ये सभी लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं। शुरुआत प्रदीप जी, आ, सीनियर मोस्ट है आप, और मैं आपसे भी करना चाहूँगी।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, या ये कहिए कि नरेंद्र मोदी को दोबारा प्रधानमंत्री चुनने के लिए सेंट्रल हॉल में ये सबके सब इकट्ठा होने वाले हैं। एक और पावरफुल तस्वीर, ये वही सेंट्रल हॉल है जहां प्रधानमंत्री रोए थे पिछली मर्तबा, भावुक हुए थे।
हाँ बिल्कुल, देखिए उनके लिए और उनकी पार्टी के लिए ये बहुत बड़ा मौका है। जब जनसंघ की स्थापना हुई थी इक्यावन बावन में, तब ये सपना किसी ने देखा ही नहीं था कि कभी केंद्र में सत्ता में आएंगे। वो सार, सारा प्रयास ये था कि किसी तरह से एक प्रभावी विपक्ष की भूमिका हम निभा सकें लोकसभा में, ये बहुत बड़ा अचीवमेंट होगा हमारे लिए। वहां से चलकर फिर एक पड़ाव आया जब भारतीय जनता पार्टी बनी और दो सीटें आई, वहां से आज 303 सीटों पर है। तो ये या, इस यात्रा में बहुत से लोगों ने, कई पीढ़ियां खपी हैं जिन्होंने अपना पूरा जीवन लगाया पार्टी के काम के लिए और बदले में पार्टी से कोई अपेक्षा नहीं की, तब यहां तक पहुंचे।
अभय जी, इसके लिए आप जिम्मेदार किसको मानते हैं इस जीत के लिए, इस प्रचंड बहुमत के लिए? amit shah चाणक्य के तौर के तौर पर जिनकी पहचान बन गई है, नरेंद्र मोदी वो नाम, या बूथ लेवल के वो तमाम कार्यकर्ता, या फिर कांग्रेस और विपक्ष?
देखिए, एक सोशल साइंटिस्ट और एक पत्रकार के तौर पर मुझे ये देखकर बहुत आश्चर्य होता है कि एक पुरानी पार्टी जिसके काम करने के तौर तरीके काफी पुराने थे, नेतृत्व भी ढीला ढाला रहता था, नेतृत्व में आपसी मतभेद भी होते थे, मोदी और शाह के आने के बाद में उस पूरी पार्टी को भीतर से बाहर तक बदल दिया गया। उसमें उसका जो चेन ऑफ कमांड है उसको दुरुस्त किया गया, लीडरशिप का ने, ने, नेतृत्व का नेतृत्व की अथॉरिटी है उसका जो प्राधिकार है उसको स्थापित किया गया। आज अगर नेतृत्व कोई निर्णय लेता है तो कोई उसके खिलाफ बगावत नहीं कर सकता, अगर बगावत करेगा उसे पार्टी से बेदर्दी के साथ निकाल दिया जाएगा।
बहुत डिसिप्लिन्ड है।
हाँ, बहुत अनुशासन है और नेतृत्व का डर भी है, नेतृत्व के प्रति श्रद्धा भी है, उसका सम्मान भी है। और पार्टी का विस्तार किया गया, पार्टी उस विस्तार को गहराई भी एक साथ दी। आमतौर पर संगठन कैसे बनते हैं, पहले विस्तार होता है फिर धीरे धीरे गहराई मिलती है, लेकिन इस पार्टी में पिछले पांच साल में विस्तार और गहराई की प्रक्रियाएं एक साथ चली। ये अपने आप में भारतीय लोकतंत्र में संगठन बनाने के मामले में एक अभूतपूर्व बात है। मैं समझता हूं हम लोगों के लिए
क्या मैं ये कह सकती हूँ कि ये ये जो ये जो सीख है, भाई एक ही पार्टी हुआ करती थी हमारे देश में पहले तो कांग्रेस थी।
नहीं, ये कांग्रेस ये कांग्रेस शैली नहीं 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 बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, ये कांग्रेस शैली की पार्टी नहीं है।
ये कांग्रेस से सीखा हुआ नहीं है, कट कॉपी पेस्ट उसका नहीं है, बिल्कुल
कांग्रेस का तरीका दूसरा था, ये बिल्कुल दूसरे तरीके की पार्टी।
वो दूसरे तरीके पे मैं सच में जानना चाहूंगी और दर्शक भी जानना चाहेंगे। ये तस्वीरें जो आप देख रहे हैं इसकी जानकारी और डिटेल में विकास भदौरिया मेरे सहयोगी देंगे, जरा उनका रुख करते हैं, वो वहीं पर मौजूद है। विकास, नए नवेले एमपीज आप सेंट्रल हॉल में मिलना, वहां पर इंतजार करना शुरू कर चुके हैं। मुझे तो ये भी जानकारी मिली है कि सेंट्रल हॉल को 21 अलग-अलग तरह के किस्म के फूलों से सजाया गया है इस बार।
जी हाँ, देखिए 12 तरह के फूल हैं और 12 तरह के फूलों में अलग-अलग रंग के भी फूल हैं।
बारह।
आ, जैसे लिली का फूल है तो वो पीला भी है, सफ़ेद भी है, हल्का सुर्ख लाल भी है। तो इस तरह के 12 फूल हैं और कुल मिला के इनकी सारी वैरायटी अगर जोड़ ली जाए तो तकरीबन 22 से 23 तरह के इस तरह के फूल हैं जिन, जिनसे सेंट्रल हॉल को सजाया गया है। मुख्य द्वार है जो गेट नंबर 1 है संसद का, वहाँ से जहाँ से एंट्री होती है, जहाँ आपको याद होगा कि पिछले बार 2014 में जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहली बार संसद भवन पहुंचे थे तो उन्होंने सिर झुकाकर उस सीढ़ी पर अपना माथा टिका दिया था। ठीक वहाँ से रंगोली सजाई गई है और संसद के सेंट्रल हॉल तक और प्रधानमंत्री का जो कार्यालय है संसद भवन के भीतर, वहाँ से जो गलियारा लोकसभा के बाजू से होता हुआ सेंट्रल हॉल की तरफ जाता है, वहाँ पर भी फूलों की रंगोली सजाई गई है। पूरा जो संसद परिसर है वो तमाम अलग-अलग तरह के रंगों के और अलग-अलग गुणों के फूलों की खुशबू से, खुशबू से महक रहा है। और ये जो नए सांसद आए हैं, इनकी भी जो जिसको कहना चाहिए उनकी जो चहक है, महक है, वो भी निराली है। बहुत सारे सांसद ऐसे हैं जो पहली बार चुनकर आए हैं, जैसे रवि किशन हैं, वो पहली बार चुनकर संसद में पहुंचे हैं और वो उनसे हमारी जब बातचीत हुई तो उन्होंने कहा कि जब मैं दिल्ली की सड़कों से गुजरता था तो ये इमारत मुझे बड़ा आकर्षित करती थी, लेकिन कभी मन में ये नहीं आया था कि कभी इस इमारत के भीतर भी बैठना है। आज जब इस इमारत में बैठने के लिए जनता ने चुनकर भेजा है तो मन में बहुत सारे ऐसी ऐसी बातें, इरादे हैं जिनको वो लोगों के लिए करना चाहते हैं। संघमित्रा मौर्य जो कि बीएसपी से bjp में आए बड़े स्वामी प्रसाद मौर्य की बिटिया हैं, उन्होंने एक बड़े परिवार, यादव परिवार के सदस्य धर्मेंद्र यादव को बदायूं से हराया है, पहली बार चुनकर आई हैं। उनके, उनका ये कहना था कि राजनीतिक परिवार से होने के नाते वो ये सोचती थी कि कभी सांसद विधायक बनेंगी, लेकिन बदायूं जैसी टफ सीट से जीत कर आएंगी ये उनको नहीं पता था।
हम्म।
तो ये जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जो सुनामी थी उसमें बहुत सारे ऐसे लोग चुनकर आए हैं जिनको ये नहीं पता था कि उनको इस बार मौका मिल जाएगा, इस बार ही वे सांसद बन जाएंगे। खैर ये लोग अभी संसद भवन के जो मुख्य केंद्रीय हॉल है उसमें सेंट्रल हॉल है, वहां पहुंच रहे हैं।
तो विकास, सेंट्रल हॉल में अब अभी जो हम तस्वीर आपके साथ चलती हुई देख रहे हैं वो तस्वीर है कि नए नवेले जो सांसद हैं वो विक्ट्री का साइन दिखाते हुए, हंसते मुस्कुराते हुए पहुंच रहे हैं सेंट्रल हॉल की तरफ। सेंट्रल हॉल में कौन-कौन सा क्या-क्या कार्यक्रम होने वाला है, जरा दर्शकों को ये बता दीजिए विकास।
जी हाँ, देखिए सेंट्रल हॉल में तकरीबन साढ़े चार बजे से पाँच बजे के बीच में एक कार्यक्रम की शुरुआत होगी जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सेंट्रल हॉल में पहुंचेंगे और उससे पहले bjp के अध्यक्ष वहां पहुंच जाएंगे और तमाम जो एनडीए के लीडर हैं उसमें उद्धव ठाकरे हैं, उसमें पनीरसेल्वम हैं, उसमें नीतीश कुमार हैं, प्रकाश सिंह बादल हैं। ये लोग जब वहां पहुंच जाएंगे, 12 कुर्सियां सेंट्रल हॉल में मुख्य सेंट्रल हॉल के सामने की तरफ लगाई गई हैं, जहां पर सभापति की कुर्सी है उसके ठीक नीचे। उन 12 कुर्सियों पर 12 प्रमुख नेता एनडीए से जुड़े हुए बैठेंगे, जिसमें bjp अध्यक्ष होंगे, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होंगे, राजनाथ सिंह होंगे, नीतीश कुमार होंगे, नितिन गडकरी होंगे, सुषमा स्वराज होंगे। अरुण जेटली के स्वास्थ्य ठीक नहीं है इसलिए वे इस मंच पर उस समय नहीं होंगे। उसके अलावा प्रकाश सिंह बादल होंगे। तो ये तमाम जो एनडीए के प्रमुख नेता हैं और bjp के नेता वो मंच पर होंगे और बाकी नेता सामने की तरफ होंगे।
हम्म।
सबसे पहले bjp के विधायकों, bjp के सांसदों की तरफ से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को एक बार फिर से अपने संसदीय दल का नेता चुना जाएगा और इस संसदीय दल में राज्यसभा और लोकसभा दोनों के सांसद होंगे।
अच्छा।
ठीक इसके तुरंत बाद ही जो एनडीए के नेता जो मंच पर विराजमान होंगे वो अपना समर्थन नरेंद्र मोदी के नेतृत्व को देंगे और एनडीए के एक तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एनडीए संसदीय दल के नेता चुने जाएंगे।
ठीक है।
और उसके बाद तमाम जो एनडीए के नेता होंगे वो बारी-बारी से अपनी बातें सेंट्रल हॉल में इस एनडीए के संसदीय दल की बैठक में रखेंगे और आखिरी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का संबोधन होगा।
हम्म।
प्रधानमंत्री का जब संबोधन समाप्त हो जाएगा उसके बाद एनडीए के प्रमुख नेता एनडीए की चिट्ठी, एनडीए के अलग-अलग दलों की अलग-अलग चिट्ठी समर्थन की होगी जो bjp के प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार नरेंद्र मोदी के नाम, और bjp के संसदीय दल की चिट्ठी जिसमें लिखा होगा कि उन्होंने अपने संसदीय दल के नेता के तौर पर नरेंद्र मोदी को चुना है। ये चिट्ठी लेकर आठ बजे के, साढ़े सात से आठ बजे के बीच में राष्ट्रपति भवन पहुंचेंगे और राष्ट्रपति के सामने दावा पेश करेंगे सरकार बनाने का।
राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के पास पहुंचेंगे। ठीक है विकास, इस बीच हाँ विकास, इस बीच आप तमाम वो जो सांसद हैं जो दोबारा चुनकर आए हैं या जो पहली मर्तबा चुनकर आए हैं उनसे बात कर रहे हैं और उनमें से एक है उन्नाव के साक्षी महाराज, फिर से चुनकर आए हैं। क्या कह रहे हैं वो? सेंट्रल हॉल जाने से पहले बातचीत की ABP News ने, सुनिए आप।
इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं उन्नाव से नवनिर्वाचित सांसद साक्षी महाराज। पहले भी सांसद थे, एक बार फिर से जनता ने भरोसा जताया है और करीबन 4 लाख मतों से जीत हासिल की है। साक्षी महाराज, जब चुनाव में गए थे तो एक तरफ मुकाबला था सपा बसपा का महागठबंधन कहा जा रहा था, लेकिन जीत तो बहुत ज्यादा अच्छे मतों से हासिल हुई है।
कयास लोग बहुत विपरीत लगा रहे थे, मेरी सीट पर ही नहीं पूरे प्रदेश में महागठबंधन के आधार पर मीडिया वाले भी कयास लगा रहे थे कि bjp एक दर्जन सीटों पर समेट जाएगी। अपनी सीट पर मैंने अपने राष्ट्रीय संगठन को लिखित में अवगत कराया था कि मैं 4 लाख वोटों से कम से नहीं जीतूंगा, कितना ही बड़ा महागठबंधन हो, ये लिखा पढ़ी में है। पार्टी महागठबंधन वाली पार्टी बौखला गई, बोले इस आदमी के आगे कौन सा प्रत्याशी लाया जाए। तो मेरा खेल खराबने के लिए पूजा पाल को लेकर के आए। 3 दिन में पता चला पूजा पाल तो बहुत कमजोर है। फिर एक बहुत बड़े माफिया अन्ना महाराज को लेकर के आ गए। अन्ना महाराज ने बिल्कुल माफियों के स्तर पर चुनाव प्रारंभ किया, लोगों को गाली देना शुरू किया। हमारा साथ देने वालों से कहा गुजरात में मकान खरीद लो, बाबा जी का साथ देंगे, वो चुनाव के बाद यहां नहीं रहेंगे। फिर उनको अपने भी तीखे तेवर दिखाने पड़े।
चुनाव हुआ, मैं एक बात प्रारंभ से कहता रहा हूं कि 2014 में मोदी के नाम की लहर थी,
जी। जी।
ये मीडिया भी स्वीकार करती है, पर मीडिया कहती है 2014 में तो लहर थी, अब तो नहीं है। तो मैं कहता था कि 2019 में सुनामी है।
जी। एक बार फिर से पूर्ण बहुमत की सरकार, लगातार दूसरी बार, ये भी जो है कई दशकों बाद इस तरह से हुआ है, तो क्या कहेंगे अब क्या प्राथमिकताएं रहेंगी, क्योंकि देश में जो है इस तरीके का माहौल भी एक तरफ से बनता है कि मोदी सरकार आई है तो कुछ लोगों के लिए परेशानी भी हो सकती है।
नहीं, ये देश का सौभाग्य है कि 40 वर्ष के बाद पूर्ण बहुमत वाली सरकार दोबारा आई है और उस।
तो उन्नाव से एक बार फिर से सांसद चुने गए, 4 लाख का मार्जिन है। साक्षी महाराज को आप सुन रहे थे, बहुत कॉन्फिडेंट नजर आ रहे थे और इस बार हर एक चेहरा बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंट है क्योंकि यहाँ एंटी इनकम्बेंसी काम नहीं की है सरकार की। दोबारा जब चुनकर आई है तो ज्यादा सीटों से 300 पार पहुंच गई है और इसीलिए उरूज पर आप सातवें आसमान पर आप इस खुशी को भी देखेंगे, उस कॉन्फिडेंस को भी देखेंगे। सरकार राज 2 का ये कंटिन्यूअस कवरेज है, नॉन स्टॉप शानदार कवरेज है जो आप देखने वाले हैं, क्योंकि अब से कुछ ही देर में एनडीए के संसदीय दल की जो बैठक है वो शुरू हो जाएगी। सेंट्रल हॉल में ये बैठक शुरू होगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को एक बार फिर से, आ, संसदीय दल का जो नेता है वो चुना जाएगा। फिर 8 बजे जाकर सरकार बनाने का प्रस्ताव जो है वो पेश किया जाएगा राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को। इस बीच हमारे साथ जो सारे खास मेहमान बने हुए हैं उनसे इस पर एक एक टिप्पणी चाहूंगी। बहुत कॉन्फिडेंट सरकार और बहुत कॉन्फिडेंट जो है वो देश की जनता कि उनको वोट दिया, 5 करोड़ एक्स्ट्रा लोगों ने, ज्यादा लोगों ने वोट दिया। क्या इस बार खरी उतर पाएगी और स्ट्रांगली?
रूबिका जी, जब आपने स्टार्ट किया अपना प्रोग्राम तो मैं दोनों तस्वीरें देख रही थी, आप भी देख रहे थे। एक तस्वीर कल की प्रधानमंत्री मोदी की है जिन्होंने कहा मेरा रोम रोम, मेरा कण कण, मेरा पल पल इस देश को समर्पित है। और दूसरी तस्वीर थी भाई रूठ रहा है, बहन मना रही है, भाई जिद पर अड़ा है, मैं रिजाइन करूंगा। मनमोहन सिंह जी की खबर आई है, वो कह रहे हैं कि आप नहीं तो अध्यक्ष कौन बनेगा, और आप ही तो हैं जिन्होंने पांच साल तक मोदी को चुनौती दी थी। यानी अभी भी वही कंफ्यूजन है। कारण क्या है कि जब तक डिटेक्ट नहीं करेंगे कि डिजीज क्या है, रोग क्या है, डिटेक्शन होगी तभी तो क्योर होगा। ये डिटेक्ट करने को तैयार ही नहीं है।
आपको क्या लगता है, आपने डिटेक्ट किया है क्या बीमारी है आपको? आपने तो अब तक, अ, पता लगा लिया होगा।
देखिए, कांग्रेस की बीमारी तो एक ही है, परिवारवाद, दूसरी है जातिवाद, तीसरी है तुष्टीकरण।
तुष्टिकरण, जातिवाद, परिवारवाद, आप मानते हैं अभय जी?
देखिए,
परिवारवाद, तुष्टिकरण और जातिवाद।
परिवारवाद तो कांग्रेस की पुरानी बीमारी है ही। ऐसे बहुत से लोग हैं, ऐसे नौजवान, ऐसे कुछ नौजवान वोटरों को मैं जानता हूँ जिन्होंने इस बार जो मोदी को वोट नहीं देना चाहते थे, कांग्रेस को भी नहीं देना चाहते थे, नोटा दबा दिया उन्होंने, और कोई क्षेत्रीय पार्टी को भी नहीं देना चाहते थे। इस तरह का भी है। मेरा मानना है कि इन लोगों को, खासतौर से राहुल गांधी को, पहले उपाध्यक्ष के रूप में फिर अध्यक्ष के रूप में पार्टी बिल्डिंग करनी चाहिए थी, जो amit shah ने करके दिखाया वो कांग्रेस ने नहीं किया। कांग्रेस के ऐसे जाने कितने जिले हैं जहां कांग्रेस के अध्यक्ष नहीं हैं, उनकी मंडल कमेटियां नहीं हैं। कांग्रेस में जहां कहीं कोई बगावत करता है तो आला कमान उसको शांत करने की बजाय उसको बढ़ावा देने जाता
ऐसा क्यों नहीं कर पाए, ऐसा राहुल गांधी क्यों नहीं कर पाए?
नहीं, देखिए, ऐसा है कि पहली चीज ये है कि कांग्रेस अपना वर्क कल्चर तय करे। कांग्रेस के बड़े फैसले वर्किंग कमेटी की बजाय जब तक 10 जनपद की डाइनिंग टेबल पर होंगे तब तक बदलाव नहीं आएगा।
और इसी के ल...
एक चीज और, आपको याद होगा 2014 का, तब भी यही माहौल था कांग्रेस, तब एक एंटनी कमेटी बिठाई गई थी। आज किसी ने जिक्र किया कि उस कमेटी की रिपोर्ट क्या थी, उस पर हमने क्या किया 5 साल में? 5 साल में उस कमेटी की रिपोर्ट पर धूल चढ़ने के अलावा और कोई काम हुआ क्या? देखिए, संगठन आप नहीं खड़ा करेंगे,
मतलब प्रदीप जी अचानक से जागते हैं, जल्दी से फिर मैं आ,
है। देखिए, जब दो, उन्नीस सौ चौबीस में, उन्नीस सौ चौरासी में जब भाजपा हार गई थी, दो सीटें आई थी, तभी कृष्णलाल शर्मा कमेटी बनी थी। उसकी रिपोर्ट हम सब लोगों ने पढ़ी है किताबों में। उस रिपोर्ट पर बाकायदा भाजपा के अंदर अमल हुआ, जबकि एंटनी कमेटी की रिपोर्ट को ठंडे बस्ते में डाल दिया गया और आज कोई नहीं जानता कि वो रिपोर्ट कहाँ है। ये दोनों, ये, हाँ, ये दोनों, ये दोनों पार्टियों के कामकाज की शैली का फर्क है।
वर्किंग कमेटी में भी नहीं रखी गई।
दोनों पार्टियों के। प्रदीप जी बस एक बार मैं वो टाइम टेबल बता देना चाहती हूँ दर्शकों को जो ABP News के साथ जुड़े हैं कि आज क्या-क्या कार्यक्रम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जो है होने वाला है। आपके सामने वो स्क्रीन पर टाइम टेबल आएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पांच बजे संसदीय दल की बैठक जो है वो शुरू हो जाएगी। संसद के सेंट्रल हॉल में दो बड़ी बैठकें होने वाली है। ये मोदी का कैलेंडर है। bjp सांसद मोदी को नेता चुनेंगे, संसदीय दल का नेता चुना जाएगा। उसके बाद एक एक करके एनडीए के जो सांसद हैं वो भी वहां पर जो मौजूद होंगे वो भी यही काम करेंगे। एनडीए के बड़े नेता एक तरफ बैठेंगे और बाकी सारे सांसद दूसरी तरफ बैठेंगे। उसके बाद एक एक करके एनडीए के जितने भी बड़े नेता हैं वो भाषण देंगे, वो अपने दिल की बात, अपने मन की बात कहेंगे और आखिर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वहां पर मौजूद तमाम सांसदों को संबोधित करने वाले हैं। फिर आठ बजे राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद से मुलाकात होगी, उनके सामने सरकार पेश करने, सरकार बनाने का दावा पेश किया जाएगा। कल गुजरात जाकर वो अपनी मां हीराबेन से मुलाकात करेंगे। परसों फिर गंगा मां के पास जाएंगे, वहां वोटरों का धन्यवाद करेंगे। तीस मई की शाम को दिल्ली में कार्यक्रम होगा। आठ बजे राष्ट्रपति से मिलकर सरकार का दावा पेश करेंगे। आज की ये सबसे बड़ी खबर भी होगी और राष्ट्रपति से मिलकर सरकार का दावा पेश करने के बाद उनका अगला कार्यक्रम शुरू होगा, वो है कल अपनी मां हीराबेन से मुलाकात करने का। उधर पाटलिपुत्र से रामकृपाल यादव कड़े संघर्ष के बाद मीसा भारती को हरा पाए हैं। रामकृपाल कह रहे हैं कि मोदी के काम और नाम से ही एनडीए को इतनी बड़ी बहुमत मिली है, बहुमत मिला है। सुनिए क्या कह रहे हैं।
शाम को bjp और उसके बाद एनडीए की बैठक में शामिल होने के लिए तमाम सांसद दिल्ली पहुंच रहे हैं। हमारे साथ रामकृपाल जी हैं, जिन्होंने बड़ा महत्वपूर्ण चुनाव लड़ा है। रामकृपाल जी, इतने बड़े जीत की उम्मीद थी?
बिल्कुल। सबसे पहली बात तो यह है कि मोदी जी का जो इफेक्ट रहा अद्भुत था। इतना विश्वास था लोगों को कि मैं बता नहीं सकता। मैं लंबा टाइम तक सामाजिक कार्यकर्ता रहा हूं और करीब करीब मैं छठी बार में सांसद बना हूं। तो कई सरकारों को मैंने देखा है, कई नेता प्रधानमंत्री को देखा है। मुझे विश्वास प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के प्रति है लोगों का अद्भुत है, अद्भुत। और खासतौर पर हर वर्ग हर तबका में एक विश्वास आस्था है। बहुत बड़ा कारण था ये। और फिर जो काम हुआ नीतीश जी की द्वारा संचालित काम, मोदी जी द्वारा संचालित काम, करीब 200 योजना है जो सीधे कहीं न कहीं आम लोगों को प्रभावित करता है और इसी का असर था।
इतना प्रभावित किया कि पूरे गठबंधन को वहां पर जो हुआ उसको साफ कर दिया आप लोगों ने।
हाँ बिल्कुल, आपने देखा नहीं जीत का मार्जिन कितना है, 3 लाख 4 लाख। और सबसे पहली बात यह है कि जो प्रमुख विपक्षी दल है वहां, उसका दुकान बंद हो गया।
मीसा भारती को आपने हरा दिया।
हम थोड़े ही हराए हैं, जनता हराई है ना, हम थोड़े लड़ते हैं, जनता हरा दी। ऐसे लोगों को जगह नहीं ना है वहां पर।
आपको उम्मीद थी कि आरजेडी पूरी तरह से इस
बिल्कुल, हम लोग तो हर दिन कह रहे थे 40 में 40। हाँ नहीं, चुनाव के गिनती के पहले भी मैंने कहा 40 में 40 आ गया।
मंत्रिमंडल में आपको फिर जगह मिल रही है?
ये मैं कैसे बता सकता हूं, ये तो माननीय प्रधानमंत्री का क्षेत्राधिकार है। मैं एक तो साधारण कार्यकर्ता हूं।
आपको पता है 47.3% वोट मिले हैं रामकृपाल यादव को, मीसा भारती को 43 फीसद कहीं वोट मिले हैं। और बार-बार आपने सुना होगा जितने भी सांसद है वो यही कह रहे हैं कि हमने तो मोदी के नाम के और काम पर जो है वोट मांगा है और हमें वोट मिला है, हमने नहीं हराया है, मोदी के नाम और काम ने हराया है। शहजाद, आप भी हमारे साथ आज जुड़े हैं, आपने तो अब एक नया काम शुरू कर दिया है, परिवारवाद के खिलाफ जंग शुरू कर दी है। आज उस परिवारवाद को खत्म करने के लिए राहुल गांधी खुद आगे आए। उन्होंने कहा कि मैं इस पद से इस्तीफा देना चाहता हूं और दूसरा नाम प्रियंका गांधी का आप लोग मत रखिएगा। अब पार्टी ही उनके इर्द गिर्द रहना चाहती है तो राहुल की क्या गलती है?
क्योंकि पिछले कुछ सालों में जब से सोनिया जी अध्यक्ष बनी थी, अध्यक्षा बनी थी, तब से लेकर अब तक उन्होंने पार्टी में से लीडर हटाकर डीलर से रिप्लेस कर दिया है और वो सारे परिवार के डीलर है, परिवार हित उनके लिए अहम है, ना कि पार्टी हित। इसलिए वो परिवार हित को पार्टी हित के नाम पर बचाने की कोशिश कर रहे, पहली बात। दूसरी बात, मैं पिछले बार जब चुनाव में हार हुआ था तो मैं देख रहा था कि तब क्या रिएक्शन था इस सो कॉल्ड सीडब्ल्यूसी का, पर मैं इसको कांग्रेस नॉन वर्किंग कमेटी कहता हूँ, कांग्रेस वर्किंग कमेटी आप लोग कहते हैं। कांग्रेस नॉन वर्किंग कमेटी ने प्रस्ताव पारित किया, सोनिया जी ने कहा मैं इस्तीफा दूंगी, उन्होंने कहा नहीं मैडम ये सामूहिक जिम्मेदारी है हमारी, हम आपको अधिकृत करते हैं कि पार्टी में जो बदलाव लाना है इसके लिए आप कदम उठाइए और आप आगे का रास्ता तय कीजिए। और यही चीज़ आज लगभग वही चीज़ हो रही है कि राहुल गांधी ले दे के मना लिए जाएंगे, वो कहेंगे कि ठीक है आप कहते हैं इसलिए मैं रह-, रहूंगा और मैं पार्टी को सुधारने के लिए पुनर्गठन करने।
आप सही कह रहे हैं शहजाद, क्योंकि यहाँ जो रणदीप सुरजेवाला ने कहा वो भी यही कह रहे हैं कि हम अधिकृत करते हैं राहुल गांधी को, वो जितनी भी संगठन में बदलाव करना चाहते हैं वो कर सकते हैं, लेकिन राहुल गांधी तो बहुत पहले बदलाव कर चुके हैं ना संगठन में।
नहीं, वो बदलाव क्या किया उन्होंने, उन्होंने तो इस पार्टी को और कबीले वाली पार्टी बना दी है। ये सीडब्ल्यूसी और कांग्रेस पार्टी नहीं, ये 25 परिवारों का, 30 परिवारों का पारिवारिक हित का एक स्पेशल पर्पस व्हीकल है।
तो ये जो आपके साथ में तस्वीरें चल रही है शहजाद पूनावाला, इसमें भी तो बहुत सारे परिवार है, इसमें शिवसेना है, इसमें एलजेपी है, इसमें एनडीए का जितना जो कुनबा है उसमें भी अच्छा खासा परिवारवाद है, आ, जो बादल फैमिली है।
बहुत अच्छा सवाल, बहुत अच्छा। मैं उसका जवाब दूं आप मुझे। परिवारवाद सारी पार्टियों में है, एक ही पार्टी में नॉन परफॉर्मिंग परिवारवाद है, वो है कांग्रेस पार्टी। अगर उनको सोशल एनजीओ बनना है तो एक अलग बात है। मैं आपको एक और आंकड़ा बताना चाहता हूँ, सीडब्ल्यूसी में 56 मेंबर है, 56 में से 17 ने कंटेस्ट किया, सिर्फ 3 जीते। ये 3 जीते हुए और बाकी हारे हुए, थके हुए, जिनका कोई वास्ता नहीं है देश की, अ, अ, न्यू इंडिया के साथ, वो लोग तय कर रहे हैं ग्रैंड ओल्ड पार्टी का फ्यूचर।
राखी,
देखिए, लल तो जरूर है और ये दिख रहा है कि जो पार्टी के बड़े नेता हैं कहीं ना कहीं मुझे लगता है एक आलसपन जो कहेंगे, क्योंकि एक तरफ हम देख रहे हैं कि मेहनत से खड़ी हुई पार्टी, अनुभव वो साथ में है, जहां हम bjp और प्रधानमंत्री जो बनने वाले हैं नरेंद्र मोदी की बात करें रूबिका, लेकिन अगर आप कांग्रेस जो पहले जो हम लोगों ने देखा है, जब रिपोर्टिंग करते थे हम, तब से जो हमने देखा है कि जो जीत होती है तो सब साथ होते हैं, लेकिन संगठन खड़ा होने के लिए क्या सब साथ, एक टीम वर्क। आज bjp में टीम वर्क की बात हो रही है, मोदी जी amit shah जी का नाम ले रहे हैं, पूरे टीम की बात कर रहे हैं, यहाँ टीम कहाँ है? 2017 के दिसंबर में राहुल गांधी अध्यक्ष बनते हैं, उसके बाद मुझे लगता है कि और समय आना चाहिए था। हर चीज में ये
ये टीम वर्क है या डिसिप्लिन है? मतलब हो सकता है कि टीम में दो लोग आपकी बात से इत्तेफाक ना रखते हो, ये ये bjp में देखा जाता है, ले आपकी बात से इत्तेफाक ना रखते हो लेकिन पार्टी हित में कहेंगे हम चुप रहेंगे, लीडर ने कह दिया है कुछ नहीं कहना है, लेकिन यहां पर राहुल गांधी की सुनता कौन है?
नहीं, राहुल गांधी चाहें तो लोग सुन सकते हैं उनकी, ये, ये तो उनके कार्यशैली के ऊपर निर्भर करता है।
वो कैसे?
उन्हें खुद ये दिखाना होगा कि वो निष्पक्ष हैं, वो किसी एक गुट को सपोर्ट नहीं कर रहे हैं किसी दूसरे गुट को गिराने के लिए। अगर ऐसे अमरिंदर सिंह हैं, अमरिंदर सिंह के बारे में माना जाता है कि वो राहुल गांधी और आला कमान की बात पर ध्यान नहीं देते। अब सिद्धू ने अमरिंदर सिंह के खिलाफ जैसे ही बगावत का झंडा उठाया, आला कमान को चाहिए था कि उस झंडे को नीचे गिराता। यहां दिखाया जा रहा है कि आला कमान उसको उनको उकसा रहा है ताकि अमरिंदर सिंह को फिट किया जा सके।
बहुत सारे अलग-अलग गुट यहाँ पर बन गए हैं। और दूसरी तस्वीर बार-बार रीता बहुगुणा जोशी आपको दिख रही है, एक जीती जागती मिसाल है प्रदीप जी। रीता बहुगुणा जोशी जब छोड़ के जा रही थी तो उन्होंने क्या कहा मीडिया के सामने में कि मुझे 2 साल हो गए, मैं कह कह कर थक गई, फोन करके थक गई, मैसेज करके थक गई कि हमसे मिल लीजिए, कुछ बदलाव की जरूरत है, सुनने को तैयार नहीं, मानने को तैयार नहीं। और आज देखिए वो सेंट्रल हॉल में जाएगी और अपना नेता चुनेगी।
देखिए, चुनाव हारने से किसी पार्टी का अंत नहीं हो जाता है, ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, हर पार्टी हारती है। सवाल ये है कि हारने से आप सबक क्या लेते हैं उस हार से। अब, अब उदाहरण है bjp का ही, चौरासी में हारी, दो सीटें आई तो उन्होंने अपना सबसे लोकप्रिय नेता हटा दिया अध्यक्ष पद से। पूरे प्रदेशों में जो है पदाधिकारी बदल दिए गए, अपनी विचारधारा बदल दी, उन्होंने गांधीवादी समाजवाद से लौट आए एकात्म मानववाद पर। आप 2009 का चुनाव देखिए, चार और नौ हारने के बाद क्या किया bjp ने? लालकृष्ण आडवाणी को नेता प्रतिपक्ष से हटा दिया। अध्यक्ष पद के लिए दिल्ली में जो नेता बैठे हुए थे डेढ़ दो दशक से, उन सबको किनारे करके नितिन
मतलब टफ, टफ डिसीजन लेना है और वो टफ डिसीजन कांग्रेस लेने में नाकामयाब।
बदलाव, बिल्कुल बदलाव होना चाहिए, बदलाव का संकेत जाना चाहिए, वो आपके एक्शन में दिखना चाहिए कि बदल। जिस तरह से पांच साल में amit shah मोदी ने पार्टी को ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक दोनों तरह से बढ़ाया।
आपकी बात को अब आपकी बात को राखी भी आगे बढ़ाना चाह रही है। एक सेकंड, डॉक्टर हर्षवर्धन का आ, एक छोटा सा जो बातचीत उन्होंने हमारे साथ की है, ABP News की संवाददाता है अंजलि, चांदनी चौक से दोबारा एमपी चुने गए हैं हर्षवर्धन, कितने उत्साहित हैं, क्या कह रहे हैं, सुनिए आप।
चांदनी चौक से सांसद डॉक्टर हर्षवर्धन इस समय हमारे साथ मौजूद हैं। आ, सर, अब आगे की जो रणनीति है, सबसे पहला काम क्षेत्र के लिए क्या करने वाले हैं?
सदानंद से बात करिए, यहाँ नहीं है, फोन पे बात करिए।
पाँच साल तो आप लोग रहे।
अब क्षेत्र के लिए, क्षेत्र के विकास के लिए जो योजनाएं जिनके ऊपर पहले से काम, पहले से काम चल रहा है, जो मान लीजिए कोई चीज़ें पूरी करनी है, नए प्रोजेक्ट्स को आगे बढ़ाना है और ब्रेनस्टॉर्मिंग करके और बेहतर करना है, वो सारे कामों को करेंगे। कोई ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर है, कोई चांदनी चौक का डेवलपमेंट है, कोई शाहजहानाबाद का प्रोजेक्ट है, जिसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो दिल्ली सरकार ने अड़ंगे लगाए हुए हैं। अब पहले तो दिल्ली सरकार को बाहर करें ताकि दिल्ली की और केंद्र की सरकार मिलकर जो है बेहतरी के लिए काम करे।
आज सभी सांसदों की बैठक है सर प्रधानमंत्री के साथ, उस पर आज क्या रहे?
नहीं, वहाँ तो ने-, नेता का चुनाव होना है और नेता तो जो है सर्वमान्य और सर्वविदित और सारी दुनिया को पता है कि नरेंद्र मोदी जी हैं, उनका चुनाव होगा।
राष्ट्रपति जी को उसके बाद बताया जाएगा, फिर राष्ट्रपति जी उन्हें निमंत्रण देंगे दोबारा से प्रधानमंत्री की शपथ लेने के लिए।
कांग्रेस की वर्किंग कमेटी की बैठक में सर आज एक खबर आ रही है कि राहुल गांधी ने इस्तीफे की पेशकश की जिसको ठुकरा दिया गया, आ, क्या कहना है?
देखिए, मुझे कांग्रेस पार्टी के इस्तीफे, उसकी पेशकश, उनके इंटरनल अफेयर, उसमें कोई ना तो इंटरेस्ट है, ना ही मैं उस पर अपना कोई टाइम ख़राब करना चाहता। मेरा कोई इंटरेस्ट नहीं है उसमें।
आ, एक आखिरी सवाल।
और ये सेंट्रल हॉल के अंदर की तस्वीर आप देख रहे हैं इस वक्त, जो, जो हमने आपको बताया था, खूबसूरत इस वक्त सेंट्रल हॉल आपको दिखाई दे रहा है। एनडीए के सारे बड़े लीडर्स, प्रकाश सिंह बादल आपको नजर आ रहे हैं इस वक्त बैठे हुए, सब वहां पर मौजूद हैं। amit shah पहुंच चुके हैं, हमें ये जानकारी मिल रही है, क्योंकि पांच बजे, चार बजकर तैंतालीस मिनट हो रहे हैं, पांच बजे संसद में सेंट्रल हॉल जहां पर सांसदों की बैठक शुरू हो जाएगी और उसके बाद सर्वसम्मति से मिलकर नरेंद्र मोदी को संसदीय दल का नेता चुना जाएगा। पांच बजे ये बैठक शुरू हो जाएगी। स्मृति ईरानी जायंट स्लेयर उनको कह रहे हैं, क्योंकि अमेठी में राहुल गांधी को मात देने के बाद पहुंची है एक सांसद के तौर पर स्मृति ईरानी पहली दफा। पहली दफा आपको रवि बाबू भी नजर आ रहे हैं, रविशंकर प्रसाद, जो आगे की सीट पर मेनका गांधी के पास जाकर बैठे, नीतीश बाबू से प्रकाश जावड़ेकर मुलाकात करते हुए और उनके साथ में बैठे हैं प्रकाश सिंह बादल। उद्धव ठाकरे आपको नजर आ रहे हैं। यही वो सिटिंग अरेंजमेंट है जिसके बारे में आपको विकास बता रहे थे कि यहाँ सारे एनडीए के अध्यक्ष वहां मौजूद होंगे, बैठेंगे सेंट्रल हॉल में। दूसरी तरफ चुने गए सारे सांसद बैठेंगे। उसके बाद संसदीय दल की बैठक शुरू होगी। सरकार राज टू की पहली प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। उसके बाद यहां पर संसदीय दल का नेता चुना जाएगा और फिर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद इनवाइट करेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को, वो सरकार बनाने का दावा पेश करेंगे। अटल बिहारी वाजपेयी, कई लोगों ने ये कहा कि आज अटल बिहारी वाजपेयी मौजूद होते तो बड़े खुश होते, क्योंकि ये भविष्यवाणी उन्होंने दशकों पहले कर दी थी कि आज दो सीट है, एक वक्त आएगा जब सबको समेट लेंगे।
बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। आप देखिए कि कार्यकर्ता, कार्यप्रणाली, संगठन के दम पर किस प्रकार से दो से आज कहाँ पहुंच गए, 352 सीट्स पर पहुंच गए हैं। ये कल्पना भी नहीं की थी। और जैसे कल मोदी जी ने कहा कि जनता ने इस बार इलेक्शन लड़ा है, चुनाव लड़ा है। कारण क्या है कि जो आइडिया ऑफ इंडिया की बात मोदी जी ने कही, जनता ने स्वीकारी। आइडिया ऑफ इंडिया जो मोदी जी का था वो है विकास, यानी कल्याण और साथ में राष्ट्रवाद, राष्ट्र प्रेम। और दूसरी ओर जो आइडिया ऑफ इंडिया था विपक्षी पार्टियों का था, उन्होंने अपना ऐसा लगा मैनिफेस्टो का बनाना ही कम्युनिस्ट को, लेफ्टिस्ट को वो सबलेट कर दिया है। यानी उन्होंने क्या कहा,
ये नैरेटिव बहुत काम आया है। राष्ट्रवाद जो नैरेटिव है वो विकास पीछे था, राष्ट्रवाद आगे था, वो उसने स्टीयरिंग संभाली हुई थी प्रदीप।
आपने अटल बिहारी वाजपेयी का नाम लिया, एक वोट से निन्यानवे उनकी में उनकी सरकार गिरी। संसद में उनका भाषण है कि आज हम, हमारी सरकार एक वोट से गिर गई, हमारी संख्या कम होने पर कांग्रेस के लोग हंस रहे हैं, लेकिन कांग्रेस के लोग इस बात को न भूलें कि एक दिन आएगा ऐसा जब पूरे देश में हमारी सरकार होगी और लोग, देश के लोग कांग्रेस पर हंस रहे होंगे।
और बिल्कुल वही हुआ है। आ, ये वो, वो भविष्यवाणी, वो कथनी बिल्कुल ऐसे ही हो रही है। आज सीडब्ल्यूसी की बैठक होती है शहजाद, दूसरी तरफ सेंट्रल हॉल में संसदीय दल की बैठक हो रही है, दोनों में जमीन आसमान का इमोशनली फर्क है।
मैं अटल बिहारी वाजपेयी को प्रधानमंत्री से ज़्यादा विपक्ष के एक नेता के उदाहरण के रूप में और एक परफेक्ट लीडर ऑफ ऑपोजिशन के रूप में देखता हूं। और मैं जब उनकी तुलना राहुल गांधी से करता हूं, आज राहुल गांधी ने क्या कहा सीडब्ल्यूसी से कि मैं अध्यक्ष नहीं बनूंगा, आप मैं मुझे इन चार रोल्स में से एक रोल दे दीजिए। अब आप मुझे एक बताइए कि कौन सी डेमोक्रेटिक पार्टी,
मैं शहजाद एक सेकंड आपसे माइक इसलिए ले रही हूं, ये देखिए, दी मैन आप कहेंगे, वो शख्स जो पूरी तरीके से जिम्मेदार है, इसलिए जिम्मेदार है क्योंकि बहुत पहले चिन्हित कर दिया गया था लगभग 120 सीटों को। ये बार-बार बात प्रदीप जी लगातार हमारे साथ बने ही रहते हैं, इतनी मेहनत। मैं amit shah का जिक्र कर रही हूं, amit shah सेंट्रल हॉल की तरफ पहुंचने को है, हमें जानकारी मिल रही है। फिलहाल आपको रामविलास पासवान नजर आ रहे हैं और उनके उत्तराधिकारी। देखिए परिवारवाद की बात करते हैं तो ये एक तस्वीर भी दिखाई देती है, फिर उसमें शहजाद ये कहते हैं कि नहीं ये जीतने वाला परिवार है, वो ये जीतने वाला परिवार है।
आप मेरी बात को मिसरिप्रेजेंट कर रहे हैं। bjp में ना प्रधानमंत्री का पोस्ट ना राष्ट्रीय अध्यक्ष का पोस्ट किसी के बाप के होने से बेटे के लिए रिजर्व होता है। और अगर ऐसा है तो आप मुझे उसका उदाहरण दे दीजिए। amit shah के बेटे के लिए भी गारंटी नहीं है, ना राजनाथ सिंह के बेटे के लिए गारंटी है कि वो अध्यक्ष बनेंगे। पर मैं आपको बोल सकता हूं कि राहुल गांधी के बाद प्रियंका वाड्रा के बच्चों के लिए ये गद्दी अभी संभाल के रखें।
हम्म, हाँ,
राहुल गांधी अभी मना कर रहे हैं, अगर आप देखें तो वो कह रहे हैं इस वक्त कि नहीं, मैं परिवारवाद और वंशवाद के खिलाफ जो बात आई कि जनता ने नकार दिया, तो वो कह रहे हैं कि मैं नहीं अध्यक्ष रहना चाहता हूं, वो इस्तीफे की पेशकश कर रहे हैं।
देखिए, राहुल गांधी ने जरूर कहा है कि गांधी परिवार से बाहर के व्यक्ति को अध्यक्ष बनाओ, लेकिन वो फायदा उसका तभी होगा।
एक सेकंड रोक रही हूं आपको, नीतीश कुमार कुछ कह रहे हैं, चलिए आप अपनी बात।
देखिए, फायदा उसका तभी होगा जब कि गांधी परिवार उसको वास्तविक अधिकार दे, उसको कठपुतली ना बनाए अपने। अगर उसको अपने मोहरे की तरह इस्तेमाल किया, अपने फ्रंट की तरह इस्तेमाल किया और वास्तव में कोई काम नहीं करने दिया, तो उसका कोई लाभ नहीं होगा।
ये तस्वीरें भी मैं चाहती हूँ आप लगातार देखते चले जाएं और इन तस्वीरों को बयां करने में प्रदीप जी आप हमारी मदद भी करें। अभी मैंने वो तस्वीर देखी, स्मृति ईरानी चलते हुए आ रही थी, दो और यंग एमपी किरण रिजिजू और राज्यवर्धन सिंह राठौड़, वो मुस्कुराते हुए उनको कुछ कहते हैं। मतलब आज एक अलग ही एनर्जी लेवल है, आज एक अलग ही तरह की जीत का नशा जिसे कहते हैं। फिर वो मुस्कुराती हुई उनको कहती है अभी नहीं बाद में, और फिर वो अपनी जगह ग्रहण करती है। यंग भी है, ओल्ड भी है, यानी एक्सपीरियंस भी है और नया जोश भी है। इस नई सरकार में और क्या नया देख रहे
देखिए, 120 नए लोगों को पहली बार टिकट दिया bjp ने और उनमें से 100 जीत कराए।
फिर जो है कुछ कह रहे हैं, हम सुनने की कोशिश करते हैं।
और 5 साल पहले जब दो सौ बयासी सीटें मिली थी।
हैं? एक सेकंड सर, एक सेकंड।
सर, इस एक्सपीरियंस को साइन दिखाते हुए अंदर बढ़ रहे हैं और उनके साथ में है संजीव बालियान, जिन्होंने अजीत सिंह को हराया है, तो सनी देओल इस तरीके से संसद भवन परिसर में मेन गेट के स्मृति जी, स्मृति मैम, एक बहुत <laughs> स्मृति जी पहुंची है मैम। तो फिलहाल अभी क्योंकि संसद भवन परिसर में एनडीए का सत्र शुरू और एनडीए का जो है एक अहम बैठक, लिहाजा स्मृति ईरानी पहुंची और पीछे सनी देओल और सामने।
एक बार फिर मोदी सरकार और ये सरकार पार्ट टू है। अभी जो तस्वीरें कुछ सेकंड के अंदर आपके सामने टेलीविजन स्क्रीन पर होगी वो होगी अपने नेता को चुनने की तस्वीर, जिसके लिए मेला जम चुका है संसद भवन के सेंट्रल हॉल में, जहां पर एनडीए पूरा कुनबा, सारे सांसद इकट्ठा हो गए हैं। सुषमा स्वराज चुनाव नहीं लड़ी, लेकिन इस वक्त आपको नजर आ रही है, एमजे अकबर आपको नजर आ रहे हैं। धीरे धीरे तमाम लोग वहां पर इकट्ठा होंगे। amit shah पहुंच चुके हैं। bjp अध्यक्ष amit shah, कहा जा रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का इस वक्त इंतजार कर रहे हैं। संसद के सेंट्रल हॉल में पांच बजे का वक्त मुकर्रर किया गया है जब संसदीय दल की बैठक शुरू हो जाएगी, संसदीय दल का नेता चुना जाएगा। उसके बाद एक एक करके एनडीए के सारे स्टॉलवर्ड्स, जितने भी बड़े नेता हैं, अध्यक्ष हैं, जो एक तरफ बैठे हुए हैं और दूसरी तरफ आप ये देख सकते हैं योगी आदित्यनाथ आपको अभी इस वक्त स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं, दूसरी तरफ ये सभी लोग बैठे हैं, मनोहर लाल खट्टर आपको इस वक्त नजर आ रहे हैं। धीरे धीरे करके कैमरा पैन हो रहा है और आपको उमा भारती देखिए अभी आपको नजर आई है। अब इंतजार हो रहा है नरेंद्र मोदी का।
नरेंद्र मोदी को इसी सेंट्रल हॉल में संसदीय दल की बैठक में नेता चुना जाएगा। उसके बाद एक एक करके एनडीए के बड़े नेता आएंगे, अपनी बात रखेंगे। आखिर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपनी बात रखेंगे और फिर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के पास जाकर सरकार बनाने का दावा पेश किया जाएगा। अब मेरे इर्द गिर्द आप दो तस्वीरें देख रहे हैं, संसद परिसर की ये लाइव तस्वीरें हैं और दूसरी तरफ जो तस्वीर देख रहे हैं वो सेंट्रल हॉल की लाइव तस्वीर है। संसद परिसर की वो तस्वीर जहां पर सारे नेता, सारे चुने हुए सांसद अपने चेहरे पर दो इंच मुस्कान लेते हुए सेंट्रल हॉल की तरफ जा रहे हैं, लेकिन आज किसी तरह का कोई बयान उधर नहीं दिया जा रहा है। ABP News पूरी कोशिश कर रहा है कि वहां पर, वहां से गुजरने वाले तमाम इन नए नवेले सांसदों से बात की जाए, पहला उनसे रिएक्शन लिया जाए, लेकिन सिर्फ चेहरे पर मुस्कान है जो बहुत सारी बातें कह रही है। और दूसरी तस्वीर आप देखिए सेंट्रल हॉल की, जहां एक दूसरे से मुलाकात का दौर चल रहा है, बधाइयां दी जा रही हैं, शाबाशी कबूल की जा रही है। ये देखिए सुषमा स्वराज आपको नजर आ रही हैं, वरुण गांधी, नए नवेले दोनों सांसद हैं, वरुण गांधी और चिराग पासवान दूसरी बार दोनों चुनकर आए हैं और उनको बधाई देते हुए, शाबाशी देते हुए और कुछ टिप्स देते हुए, टिप्स देते हुए सुषमा स्वराज इस वक्त नजर आ रही है। सेंट्रल हॉल खचाखच भर गया है क्योंकि कितने सांसद चुने गए हैं? तीन सौ बावन सांसद चुने गए हैं। मथुरा से सांसद हेमा मालिनी, मोदी वेव का सहारा, मो-, मोदी सुनामी का फायदा हेमा मालिनी को भी मिला है। क्या कह रही है सुनिए आप।
मौजूद है मथुरा के सांसद हेमा मालिनी। मैम, 2014 में कहा गया था मोदी लहर, लेकिन इस बार के नतीजे क्या कहेंगे?
ये मोदी सुनामी है अभी ना, that's what everybody says and that's a fact. तो अभी the whole country knows what is right, what is wrong, so they have voted for the right person, and then we are also involved in this thing. Under his leadership we get a great opportunity to work for the country.
Ma'am, इसके साथ ही में उधर दूसरी तरफ जो कांग्रेस में आत्ममंथन शुरू हो गया, राहुल गांधी ने इस्तीफे तक की पेशकश कर दी है, प्रियंका गांधी ने प्रचार के लिए भी उतरी थी, लेकिन उसका भी ज्यादा कोई फर्क नहीं पड़ा।
फर्क इसलिए नहीं पड़ा कि उन लोगों ने काम डिलीवर नहीं किया। This is very important, people are very much aware, they want development. You can not keep talking, only talking doesn't make any sense. And then, uh, no more, uh, जातिवाद एंड ऑल.
मैम, बस आखिरी सवाल, तो अब किस तरीके से क्या जनता के लिए आपका क्या प्रायोरिटीज रहेंगी?
प्रायोरिटी पहले से भी हम जो करते थे उससे भी ज़्यादा काम अभी करें।
पहले से जितना किया है उससे भी और ज्यादा काम करेंगी, और कांग्रेस की तरफ से काम नहीं किया गया, इस वजह से इस हालात में पहुंची है कांग्रेस। कैमरा पर्सन मनोज के साथ अंकित गुप्ता, ABP News, दिल्ली।
लगातार एक के बाद एक जिन भी सांसदों से ABP News की मुलाकात हो रही है वो तस्वीरें भी हम आपको दिखाएंगे और आगे का उनका रोड मैप क्या है, प्लान क्या है, वो भी आपको दिखाएंगे। लेकिन एक बात देखिए, और मैं क्विकली आप सबसे इस पर रिएक्शन चाहूंगी, राखी आपके पास आऊंगी। जब इससे पहले ये होता था कि आप माननीय प्रधानमंत्री जब कहा करते थे तो वो फॉर्मेलिटी के तौर पर कह देते थे, लेकिन आप किसी भी सांसद को देखिए जब वो कह रहा है तो सच में फील करके कह रहा है कि नहीं, हम तो भाई मोदी की वजह से जीते हैं, हमारा कोई बहुत बड़ा योगदान नहीं है।
नहीं, क्योंकि हमने देखा भी पूरी जो मोदी के नाम पर हर जगह लड़ा गया और हर एक बार आप खुद ही देख रहे हैं कि सब मोदी जी का नाम ले रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये मैं कहूंगी कि लीडरशिप में विश्वास, एक तरफ जो हम दो
लीडरशिप में विश्वास।
मैंने बताया ना इसमें रूपिका, आप हिंदुस्तान में जहां जा रहे थे, गरीब से गरीब माँ, गरीब से गरीब बच्ची, वो यही कह रहे थे मोदी ने बहुत कुछ दिया है, मकान दिया है, चूल्हा दिया है, टॉयलेट दिया है, आयुष्मान कार्ड दिया है, वो बहुत देगा। उनको विश्वास है कि मेरा, मेरे परिवार का ध्यान जो रखेगा वो मोदी रखेगा। ये वोट है विश्वास का वोट।
विश्वास का वोट।
पॉलिटिकल, पॉलिटिकल साइंस में हम सीखते हैं, सिविक्स में सीखते हैं कि पीएम को एमपीज बनाते हैं मिलकर चुनकर, पर ये पहला केस है जहाँ पे एमपीज को पीएम ने बनाया है। ये वोट अगर किसी को भी गलत राय है अपने बारे में तो वो ठीक कर दे। ये वोट मोदी के नाम पे रेफरेंडम था। मैं 19 तारीख को यहाँ पे बैठा था आप लोगों के साथ, तब भी मैंने कहा ये फॉर मोदी अगेंस्ट मोदी था और फॉर मोदी के लिए देश है।
ये तो लगातार हम हर बहस में हर कोई, चाहे वो पक्ष में था मोदी के या विपक्ष में था, यही कह रहा था कि इस बार तय हो जाएगा कि ये देश नरेंद्र मोदी को पसंद करता है या नापसंद करता है। और रिजल्ट क्या आया, ये देश नरेंद्र मोदी को बेहद पसंद करता है। विकास भदौरिया मेरे सहयोगी ने इस बार रविशंकर प्रसाद जो जीत कर आए हैं पटना साहिब से, उनसे बातचीत की है। शत्रुघ्न सिन्हा को हराया है, वही शत्रुघ्न सिन्हा जो शायद मोदी वेव में दोबारा जीत जाते अगर टिकट मिल जाता तो। टिकट नहीं मिला, कांग्रेस की तरफ गए लेकिन हार गए। क्या कह रहे हैं रविशंकर प्रसाद, सुनिए।
हमारे साथ फिल्म स्टार और गोरखपुर से सांसद रवि किशन हैं, उनसे बात करते हैं। रवि जी, आज पहली बार आप सांसद संसद में आए हैं, संसद की हैसियत से। इससे पहले कभी संसद में आए हैं और आंखों में कभी ख्वाब था कि अंदर यहाँ बैठने को मिलेगा हरे रंग की कुर्सियों पर?
कभी नहीं सोचे थे। ये जैसे एक भगवान ने एक सपना पूरा किया। जब भी यहाँ गलियों से गुजरता था तो दिल्ली में तो एक हमेशा सारे वो बंगलों को देखता रहता था और पता नहीं क्या, जैसे कि कुछ कनेक्शन था वो, और बड़े प्रेम से निहारता रहता था बंगलों को, जो सारी वो बांस की बल्लियां लगी हुई हैं, और वो क्या होना क्या था मालूम नहीं था, लेकिन देखता बड़े ध्यान से था। दिल्ली आता था यहाँ शूटिंग के या कैंपेन के लिए भारतीय जनता पार्टी के, तो ये इमारतों के पिलर्स वगैरह बहुत अच्छे लगते थे कि ये सब मतलब हम लोगों ने बचपन से देखा है ये, और आज जो मौका भगवान दिए हैं और योगी महाराज जी, हमारे नरेंद्र मोदी जी ने।
amit shah पहुंच चुके हैं सेंट्रल हॉल और मैं प्लीज माफी चाहती हूं, मैंने कहा कि रविशंकर प्रसाद से बातचीत की है, लेकिन ये रवि किशन से बातचीत की है, दोनों रवि बाबू ही। लेकिन आप देखिए अब मुरली मनोहर जोशी, लाल कृष्ण आडवाणी, उद्धव ठाकरे, amit shah, प्रकाश सिंह बादल, राजनाथ सिंह, नीतीश बाबू, रामविलास पासवान, ये सब के सब इस वक्त टेबल के उस पार बैठ चुके हैं। खूबसूरत सेंट्रल हॉल को सजाया गया है। इस तरफ वो सारे सांसद जो इस बार चुनकर आए हैं, अलग-अलग राज्यों के, bjp शासित राज्यों के सीएम भी आपको दिखाई देंगे। अब संसदीय दल की बैठक औपचारिक तौर पर शुरू हो जाएगी जब वो इकलौती एक बची कुर्सी भर जाएगी, और वो कुर्सी इस वक्त इंतजार कर रही है नरेंद्र दामोदर दास मोदी का। जब वो वहां पहुंचेंगे तब आप देखेंगे तालियों से सेंट्रल हॉल गूंजेगा। फिलहाल हंसी मुस्कुराहट के बीच सुषमा स्वराज, रामविलास पासवान, नीतीश कुमार, राजनाथ सिंह, प्रकाश सिंह बादल सब बड़े प्रसन्न हैं, खिलखिलाकर हंसते हुए एक दूसरे से बात कर रहे हैं। amit shah बहुत कम मुस्कुराते हुए दिखते हैं, आज बड़ा मुस्कुरा रहे हैं। एक बार फिर लाल कृष्ण आडवाणी, मुरली मनोहर जोशी इस बार थोड़े सुकून में होंगे क्योंकि खुद नरेंद्र मोदी गए, उनके हाथ से मिठाई खाई। बार-बार ये कहा जाता था कि यहाँ पर bjp में बुजुर्गों का एहतराम नहीं किया जाता है। नितिन गडकरी आपको नजर आ रहे हैं, एहतराम नहीं किया जाता है और इसीलिए जवाब देने के लिए नरेंद्र मोदी amit shah के साथ पहुंचे, लालकृष्ण आडवाणी के पैर छुए, मुरली मनोहर जोशी के हाथ से लड्डू खाया। अब कुछ चीजें बदलेंगी भी इस नेक्स्ट फाइव ईयर टर्म में। आपको क्या लगता है प्रदीप जी, bjp को और एनडीए को किन चीजों से दूरी बनाए रखनी? भाई बहुत चीजें सीखी भी तो होंगी।
हाँ, निश्चित रूप से। एक ये कि जिस तरह के तत्व पार्टी में और परिवार में हैं जो पार्टी और सरकार के लिए मुश्किल खड़ी करते हैं, उनसे कैसे निपटें, उनके लिए क्या करें। दूसरा ये कि जो दो बड़े मुद्दे हैं देश के, एक किसानों का और दूसरा बेरोजगारी का, उस पर क्या किया जाए। आज प्रधानमंत्री पीएमओ के अधिकारियों की बैठक में बोल रहे थे कि पीएमओ को इफेक्टिव नहीं एफिशिएंट होना चाहिए। ये नहीं कि पीएमओ का, का बड़ा भौकाल है, बड़ा असर है, इससे काम नहीं होता, एफिशिएंसी से काम होगा। और हमको इस बार पहले से ज्यादा बड़ा काम और ज्यादा काम करना है।
इस बार आपको क्या लगता है अभय जी, कुछ कड़े फैसले लिए जा सकते हैं क्या? मतलब, अ, अ, जो कड़े फैसले नोटबंदी के अचानक से ले लिए, इस बार बहुत सोच समझ के कायदे से कुछ बड़े तगड़े फैसले लिए जा सकते हैं, ऐसा हो ही नहीं सकता कि ना ले।
देखिए, प्रधानमंत्री की कार्यशैली जो पिछले पांच साल में मैंने देखी है और उसको समझने की कोशिश की है, तो प्रधानमंत्री को आ, कुछ बड़े चमकदार और जबरदस्त लगने वाले कामों और परियोजनाओं का शौक है, मतलब जो है जैसे कि बुलेट ट्रेन या नोटबंदी, इस टाइप की जिससे सब लोग चौंक जाए, उठा, हाँ, उथल, हाँ, उथल पुथल हो जाए कुछ, ये उनका शौक है।
सर्जिकल स्ट्राइक, एयर स्ट्राइक।
अब पता नहीं अपने शौक के ऊपर वो खुद इस बार काबू रखेंगे कि नहीं रखेंगे। इस बार भी कुछ इस तरह
आपने ये शब्द जानबूझ के इस्तेमाल किया है, शौक?
नहीं, नहीं, ये वो जो जब गुजरात के मुख्यमंत्री थे तो उनसे जिन लोगों ने इंटरव्यू लिए, जिन्होंने उनके ऊपर किताबें लिखी, उनको अगर आप पढ़ें उन किताबों, मैंने दो तीन चीजें इसमें देखी हैं, उसमें आकार पटेल की रचना भी है, उसके अंदर नीलंजन मुखोपाध्याय की रचना भी है, इन सबको पढ़ें, उनको पढ़ने से यही छवि सामने पड़ती है।
शौक, शौक, मजबूरी, जरूरी, आप कौन सा चुनेंगे शब्द?
मैं अभी जी से कहना चाहूंगी, कल प्रधानमंत्री ने कहा था अब दो ही जाति होंगी, एक है गरीबों की जाति, दूसरी है गरीबी हटाने वालों की जाति। आप बताइए, अगर उन्होंने रोजगार दिए वो शौक था, उन्होंने अगर 9 करोड़ टॉयलेट बनाए वो शौक था, उन्होंने 50 करोड़ आयुष्मान कार्ड दिए वो शौक था? नहीं, वो जरूरत थी। वो देखते हैं कि जो पंक्ति में आखिरी खड़ा व्यक्ति है, जिसके लिए विनोबा और गांधी ने कहा था कि इन तक विकास पहुंचना चाहिए, वो विकास पहुंचता।
अभय जी जवाब दीजिएगा, वो शौक था या जरूरी था? लेकिन जैसा मैंने आपको बताया कुछ देर पहले ही, आपने आगे फ्रंट रो में देखा होगा, आ, सारे जो भी bjp शासित राज्य है वहां के मुख्यमंत्रियों को भी आज सेंट्रल हॉल में इनवाइट किया गया है। जयराम ठाकुर हैं हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री, उनसे बात की हमारे संवाददाता ने, सुनिए क्या कह रहे हैं।
के मुख्यमंत्री हमारे साथ हैं। सर, किस, किस तरीके से इस जीत को देख रहे हैं?
अ, बहुत शानदार जीत हुई है, ऐतिहासिक जीत हुई और हिमाचल प्रदेश छोटा सा प्रदेश, चारों सीटें हमने जीती और सब सीटें हमने सवा तीन लाख से ऊपर के मार्जिन से जीती हैं। और सबसे बड़ी बात तो मुझे इस बात की खुशी है कि अट्ठासठ की अट्ठासठ विधानसभा क्षेत्र हमने हिमाचल प्रदेश में जीते हैं और पूरे देश भर में वोट शेयर हिमाचल नंबर एक पर है।
किस तरह से ये जीत संभव हो पाई?
ये निश्चित रूप से मोदी जी के नाम पर जो माहौल था पूरे देश भर में, मोदी, मोदी जी का पांच साल का कार्यकाल, ये एक बहुत बड़ा मुद्दा था पूरे देश भर में।
नई सरकारों से क्या नई उम्मीदें?
बहुत बड़ी उम्मीदें हैं, विकास के लिए वो काम करेंगे ही करेंगे। हिमाचल के लिए मोदी जी अपना घर मानते हैं और हिमाचल के लिए बहुत बड़ी उम्मीदें हैं।
तो इस तरह से, अ, जो हिमाचल में जो बड़ी जीत हासिल हुई है उसको लेकर के, अ, हिमाचल के मुख्यमंत्री बेहद उत्साहित हैं। कैमरामैन दिवाकर के साथ रविकांत, ABP News, दिल्ली।
जयराम ठाकुर को आप सुन रहे थे, लेकिन उससे पहले यहाँ पर बहस इस बात को लेकर चल रही थी कि इस बार सरकार कुछ कड़े फैसले लेगी। तो अभय दुबे ने ये कहा कि कड़े फैसले से ज्यादा इंपॉर्टेंट, महत्वपूर्ण हो जाता है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अपनी एक पर्सनैलिटी, जिसमें उनको बड़ा काम करने का थोड़ा शौक है। आ, ऐसे ऐसे काम करने का शौक है जिसमें एक अचंभित करने वाली बात होती है। फिर उसके बाद वहां से मोनिका अरोड़ा जी ने कहा कि ये शौक नहीं है, ये जरूरी है।
देखिए, हर नेता के, हर सरकार के कामकाज को कई श्रेणियों में बांट के देखना चाहिए। कुछ ऐसे होते हैं सीधे सीधे लगता है कि बहुत ही ज़रूरत के तहत किए गए हैं, कुछ ऐसे होते हैं लगता है इनके पीछे कोई दूरगामी योजना है, बहुत सोच विचार किया गया है, और कुछ काम ऐसे होते हैं लगता है ये अचानक कहीं से टपक पड़े हैं काम, जैसे कि नोटबंदी है ना।
जैसे
तो मैं ये कह रहा हूं कि इसके इस, इस काम का कोई, इस काम का भारतीय जनता पार्टी के उसमें कोई विशेष किस्म का कोई इतिहास हो, कोई उस पर कैबिनेट के अंदर कोई चर्चा की गई हो, पार्टी के अंदर
औचित्य नहीं था।
नहीं, जि, जि, जिन लोगों ने इसे शौक कहा वो ज्यादातर मोदी विरोधी हैं।
ऐसा ये सब देखने वाली बात।
मोदी की एक नेगेटिव छवि बनाने के लिए ये बात गढ़ी गई। देखिए, उनको जरूर है, जैसे बुलेट ट्रेन की बात है, उससे उनका कहना है कि ये लोगों के मन में एक गर्व का भाव आता है। ये एक, एक जो है, ये उनको लगता है कि दूसरे देश में है तो हमारे यहाँ भी है, यहाँ भी हो सकता है, एक बात। दूसरा, उनको जोखिम लेने में कोई गुरेज नहीं होता क्योंकि उनको लोगों पर भरोसा है।
अभय जी, ये ये तो ये तो चूंकि मोदी नापसंद है तो कह दिया कि बड़े फैसले लेने का शौक है।
उनको पता है कि लोग
प्रदीप जी सीधा सीधा आरोप लगा रहे हैं।
देखिए मोदी, ठीक है, मैं एक मिनट, मैं, मैं आरोप प्रत्यारोप पर नहीं फंसना चाहता। मेरा कहना है कि मोदी जब राष्ट्रीय मंच पे आए हैं तब उनका बहुत विरोध हुआ और तरह तरह की बातें उनके बारे में, हो सकता है उनके चरित्र हनन की भी कोशिश की गई हो, गलत छवि बनाने की कोशिश की गई हो, लेकिन मोदी की ये प्रवृत्ति उस वक्त रेखांकित की गई थी जब वो गुजरात के मुख्यमंत्री थे, जब उन्होंने एक दो चुनाव गुजरात में जीत लिए थे।
अभय जी, इसीलिए तो गुजरात मॉडल, इसीलिए तो गुजरात मॉडल का बार बार जिक्र होता
गुजरात, देखिए, इसके आप, इसे आप शौक कहें, गुजरात में उन्होंने क्या किया, एक लाख एफआईआर दर्ज कराई बिजली चोरी के खिलाफ, कहा कि किसी को नहीं छोड़ेंगे, जो बिजली चोरी कर रहा है वो जेल जाएगा। उसमें पार्टी का नुकसान हुआ, लेकिन इसकी परवाह नहीं की। को इस तरह का कोई काम नहीं किया जिसमें बेवजह लोगों को सिर्फ लुभाने के लिए पैसा सरकार का खर्च हो।
है। मतलब एक तो एक तो टफ टास्क मास्टर है और डिसीजन मेकर है। क्या ये दोनों चीजें शौक में और और इस चीज में तब्दील की जा सकती है या उस पैमाने में डाली जा सकती है कि उनको मजा आता है ये करने में?
मुझे लगता है ये ज्यादा कहना हो गया उनके खिलाफ कि वो मजा आता है। प्रदीप जी की बात को आगे ले जाऊंगी। अगर हम गुजरात में जाएं तो एडमिनिस्ट्रेशन के लिए बहुत जाने जाते थे, सॉइल हेल्थ कार्ड की बात उन्होंने वहां की, किसानों के साथ बहुत मीटिंग वहां की जो हम जानते हैं, रन ऑफ कच्छ जैसी जगहों पर गए थे वो अपनी कई मीटिंग करने के लिए। तो गुजरात का जो अनुभव है, और मैं ये कहूंगी यहाँ रूबिका कि गुजरात का जो मुख्यमंत्री होने का जो अनुभव है, फिर वो प्रधानमंत्री यहाँ बनते हैं, पांच साल में फिर वो अनुभव ऐड करते हैं, तो अब मुझे लगता है कि बहुत सीरियसली, और जैसे पीएमओ स्टाफ से वो मिले भी हैं, ब्यूरोक्रेसी को साथ लेकर अब चलेंगे और बहुत जरूरी मुद्दों पर काम करेंगे।
अच्छा, कई, कई, कई और चीजें हैं जिसको यहाँ पर मोनिका जी भी आगे ले जाना चाहती है और शहजाद भी आगे ले जाना चाहते हैं। प्रदीप जी आप भी उदाहरण दीजिएगा, लेकिन अब हम आपको थोड़ा पीछे ले जाना चाहते हैं। ये आज की तस्वीर आप देख रहे हैं, बिल्कुल मेरे साथ में जो चल रही है, ये आज के सेंट्रल हॉल की तस्वीर है। बहुत खूबसूरत तरीके से इसे सजाया गया है, 21 तरह के, 21 अलग-अलग किस्म के फूलों से सजाया है। अब चलिए 2014, 2014 की ये तस्वीर, संसद भवन में संसद के द्वार पर माथा टेक कर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अंदर एंटर किए थे, नमन किया था। ये वो भूमि है जहां से, ये वो जगह है जहां से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जानते थे कि उनका असल इम्तिहान शुरू होने वाला है। जो वादे उन्होंने किए थे वो पूरे करेंगे या उसमें फेल हो जाएंगे, उन इन्हीं सीढ़ियों से तय होने वाला है। और इसीलिए तस्वीर आपको दिखी थी। दूसरी तस्वीर आप देखिए, संसद का वो सेंट्रल हॉल जहां पर एक बार फिर से संसदीय दल का नेता चुना जाएगा, इसी शख्स को चुना जाएगा जिसका नाम है नरेंद्र मोदी। रो पड़े थे, भावुक हो गए थे। ये 2014 की दो तस्वीरें हैं। अभय जी, तब भी मुझे याद है बहुत अच्छे से, ट्विटर पर भी, सोशल मीडिया पर भी, जब ये झुके थे और नमन किया था तो कहा था कि एक और गिमिक है ये, उनको पता है कि कैमरा को कैसे अपनी तरफ अट्रैक्ट किया जाए और मेरे, मेरे लिए डिस्कशन किया जाए। इस वक्त एक बड़ी खबर आ गई है, मैं आपको सेंट्रल हॉल की तस्वीरें दिखाती, उससे पहले ममता बनर्जी को लेकर एक बड़ी खबर आ गई है। ममता की सीएम से इस्तीफे की पेशकश इस वक्त हुई है। आज देखिए, ऐसा लग रहा है उन्होंने पेश किया है ममता की सीएम से इस्तीफे की पेशकश। इस वक्त ये बड़ी खबर, आज ये दूसरी बड़ी खबर है इस्तीफे को लेकर। पहली खबर आई थी राहुल गांधी अध्यक्ष पद से इस्तीफा देना चाहते हैं, और अब खबर ये आ रही है कि ममता बनर्जी इस्तीफा देना चाहती हैं, इस्तीफे की उन्होंने पेशकश की है। कोलकाता में ममता ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, प्रेस कॉन्फ्रेंस करके हार कबूल की और उसके बाद इनफैक्ट ममता बनर्जी पहली बड़ी पार्टी है वहां पश्चिम बंगाल में, उसके बावजूद उनका सीएम पद से इस्तीफा देना क्या बताता है? क्यों ममता बनर्जी इस तरीके का फैसला लेना चाहेंगी? प्रदीप जी, क्या लगता है क्यों ममता बनर्जी इस्तीफे की पेशकश करें?
इसमें अगर पतंग उड़ाने की कोशिश करें तो ये मुझे लगता है एक शायद कांग्रेस पर दबाव बनाने के लिए भी है। देखिए, अपनी पार्टी में अपने अपनी स्थिति सुधारने के लिए भी हो सकता है, ये एक बड़ा गेम भी हो सकता है कांग्रेस में को, को फिर से रिवाइव करने का। जो लोग कांग्रेस छोड़कर गए हैं, क्या वो वापस आ सकते हैं? वो शरद पवार हो सकते हैं, ममता बनर्जी।
आप बड़ी बात कह रहे हैं, क्या ऐसा हो सकता है?
देखिए, प्रदीप जी ने कहा वो एक कारण हो सकता है, मैं इसको दूसरे तरीके से देखने की कोशिश करता हूं। इस वक्त स्थिति यह है कि भारतीय जनता पार्टी पश्चिम बंगाल में उछाल पर है।
अभी मिदनापुर की तस्वीरें आई थी दिन में, वहां पर टीएमसी के कार्यकर्ताओं की लाइनें लगी हुई हैं भाजपा दफ्तर के सामने भाजपा का सदस्य बनने के लिए। ये तस्वीरें हम लोगों ने दिखाई और उसके ऊपर चर्चा भी हम लोगों ने की थी। अगर टीएमसी से बहुत बड़े पैमाने पर उसके कार्यकर्ता, स्थानीय स्तर के पदाधिकारी भारतीय जनता पार्टी में गए तो टीएमसी विधान, विधानसभा चुनाव से पहले बहुत बड़े संकट में फंस सकती है। इसलिए ममता बनर्जी को कुछ ना कुछ ऐसा करना, असाधारण करना पड़ेगा जिससे वो इस तरह की गिरावट अपने पार्टी को रोक
नहीं नहीं, और
हम्म, हम्म,
सकें।
ए, एक बात और, पीएम ने जो कहा था चुनाव के दौरान कि 20 से ज्यादा एमएलए टीएमसी के bjp के संपर्क में हैं, तो ये, ये भी एक कारण।
मैं, मैं एक सेकंड प्रदीप, चालीस, चालीस का आंकड़ा उन्होंने दिया था। शहजाद, ये क्या बताता है? ये कोई चाल है? आ, वो मायूस हो गई हैं, उनको लग रहा है कि सिंपैथी बटोर, बटोरने का इससे बढ़िया तरीका नहीं हो सकता।
सिंपैथी कार्ड है।
आपको लग रहा है सिंपैथी कार्ड है? मोनिका,
मैं एक चीज और कहूंगी कि ऐसे व्यक्ति को इस्तीफा दे ही देना चाहिए जिसने जय श्री राम का विरोध किया, सरस्वती पूजा का विरोध किया, दुर्गा पूजा को रेस्ट्रेन किया, लोकतंत्र की हत्या की वेस्ट बंगाल में, ऐसे व्यक्ति को रिजाइन कर ही देना चाहिए।
आपको क्या लगता है, करना चाहिए नहीं करना चाहिए?
नहीं, अब उनके वैसे भी मुझे लगता है कि पार्टी रहेगी नहीं रहेगी। के-, कैलाश विजयवर्गीय की अगर आप स्टेटमेंट पढ़ेंगे, मुझे लगता है कि वहाँ पे 2021 तक उनकी सरकार नहीं चलने वाली है। शायद उनको दिख रहा है, समझ में आ रहा है, तो उनकी सरकार छिन जाए उससे अच्छा मैं शहीद बन गई हूँ इस तरीके से, या मैं शहादत दे रही हूँ, वो ऐसा पेश करना
और ये, ये, आ, जो पॉइंट उठा रहे हैं प्रदीप जी, आपको क्या लगता है कि शरद पवार, आ, ममता बनर्जी, ये सब जो कांग्रेस ही से टूट के निकले हैं, वो दोबारा आने की कोई सोच रहे हों?
चाहिए। एक तरह से अच्छा है, कम से कम उनको एक नया राष्ट्रीय अध्यक्ष मिल जाएगा कांग्रेस को, जो चुनाव जिता भी सकता है।
राखी, मैं आपके पास आऊँ, ये सेंट्रल हॉल की तस्वीर लेकर मैं आना चाहती हूँ। सेंट्रल हॉल क्यों सबसे महत्वपूर्ण हो जाता है, क्यों इतना इंपॉर्टेंट हो जाता है आज की तारीख?
देखिए, बहुत बड़ा इतिहास रहा है अगर आप देखें सेंट्रल हॉल का, और बहुत सारा मतलब इतिहास रचा और गढ़ा गया है यहाँ पर। और जब भी इसको देख के, क्योंकि मुझे भी कुछ वहाँ रहने का जब मौका मिला तो देखा मैंने नज़दीक से, और बड़ी-बड़ी प्रतिमाएं यहाँ लगी हुई हैं जो हमारे पिछले, अ, लीडर्स जो रहे हैं तमाम पार्टियों से, तो वो, अ, कहीं ना कहीं उनकी जो एक तरह से उनका आशीर्वाद, उन, उनका जो गाइडेंस है वो सब भी इस सेंट्रल हॉल में नजर आता है। इसी सेंट्रल हॉल में बहुत सारी बातचीत जो है वो होती रहती है जब संसद का सत्र चलता रहता है, सब मिलजुल के यहाँ पर बहुत विचार विमर्श होता रहता है। आ, पीछे बहुत कुछ हुआ, मुझे एक पल वो भी याद आता है जब बात हो रही थी कांग्रेस की कि यही, आ, सेंट्रल हॉल यहाँ की सोनिया गांधी ने कहा था कि मैं प्रधानमंत्री नहीं बनूंगी और सांसदों के बीच बातचीत हुई थी। तो बहुत ही एक ऐतिहासिक जगह यहाँ है और ये देखकर भी बहुत अच्छा लग रहा है रुबिका कि आज इतनी बड़ी संख्या में, आ, खासकर अगर bjp के इतिहास की आप बात करें, इतनी बड़ी संख्या में वहां पर अगर, आ, ये सारे सांसद मौजूद हैं तो एक बहुत ही ऐतिहासिक ये पूरा क्षण है, आ, और पूरे जिसको कहते हैं इतिहास का, आज के भारत के जो पूरा पूरा नक्शा है उसका गवाह।
प्रदीप जी, आखिरी मर्तबा खचाखच ऐसा कब आपने सेंट्रल हॉल को भरा पाया था अपने बूते?
सेंट्रल हॉल तो भरा रहता है, क्योंकि ऐसा है कि पार्टी के सांसद की ही बात नहीं होती है, पदाधिकारी भी आते हैं।
नहीं, संसदीय दल का नेता चुनने की जब मैं बात करूं,
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, मुझे जो याद है इस तरह का उत्साह और इस तरह की एनर्जी जो है, जब वीपी सिंह प्रधानमंत्री बने थे जनता दल की ओर से, तब जिस तरह का उत्साह, जिस तरह का की उमंग वहाँ और जो जो एटमॉस्फेयर दिखता था, शायद इसकी तुलना उससे कुछ हद तक।
आज की तारीख से की जा सकती है। प्रकाश मेरे सहयोगी जुड़ गए हैं। अब से एक मिनट पहले जिस खबर पर हम चर्चा कर रहे थे कि ममता बनर्जी के किले में सेंध यहां पर लगती हुई दिख रही है, राहुल के नेतृत्व पर सवाल और एक सेंट्रल हॉल की वो तस्वीर। इसलिए ममता बनर्जी का आज जिक्र हो रहा है क्योंकि इस्तीफे की पेशकश की है। ममता बनर्जी चीफ मिनिस्टर है पश्चिम बंगाल की, अक्सर अग्रेसिव अंदाज में, पावरफुल लेडी के अंदाज में ममता बनर्जी नजर आती है। और ऐसे में जब वो ये कहती हैं कि मैं सीएम पद से इस्तीफा देना चाहती हूं, इसके पीछे की मंशा क्या हो सकती है, इसके पीछे का विचार क्या हो सकता है? प्रकाश मेरे सहयोगी जुड़ गए, उनका रुख करते हैं। प्रकाश, ये क्या हुआ, क्यों ममता बनर्जी अचानक रिजाइन करना चाहेंगी?
देखिए, ममता बनर्जी ने कहा है कि आज जो बैठक थी, अपने मंत्रियों को बुलाकर ममता बनर्जी ने एक बैठक की। बैठक के बाद ममता बनर्जी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने बताया कि आज बैठक में मैंने पेशकश की थी कि मैं इस्तीफा देना चाहती हूँ, लेकिन चूंकि मेरे पार्टी के कार्यकर्ता, मेरे नेता, मेरे मंत्री चाहते हैं कि मैं काम करती रहूं, इसलिए मैं काम करती रहूंगी। इसके पीछे उनका गुस्सा हो सकता है। साथ ही ममता बनर्जी ने आज भी bjp को आड़े हाथों लिया है। उनका आरोप है कि कम्युनल इश्यूज को भुनाया गया, राज्य में आपातकालीन परिस्थिति बनाई गई, एक सिचुएशन तैयार किया गया जिसका फायदा bjp ने चुनाव में भुनाया। और इसके अलावा ममता ने गंभीर आरोप लगाए हैं। ममता का सीधे तौर पर आरोप था कि कोलकाता पुलिस के कमिश्नर और विधाननगर के, के कमिश्नर को साजिश के तहत चुनाव आयोग ने हटाया और जिसके बाद bjp ने करोड़ों रुपए शहर में घुसाए और उसको बांटे गए। तो एक साजिश का भी आरोप लगाया है। साथ ही ममता ने चुनाव आयोग पर भी गंभीर आरोप लगाए हैं कि bjp के लिए चुनाव आयोग काम करती रही और साजिश के तहत ये पूरा काम किया गया। तो कुल मिलाकर एक गुस्सा साफ तौर पर नजर आता है और ये गुस्सा सिर्फ इसलिए है क्योंकि आपने देखा कि चुनाव नतीजों में।
प्रकाश, इसका मतलब ये आप ये कह रहे हैं कि गुस्से में उन्होंने एक लाइन में ही कह दिया कि अरे आप चाहते हैं तो मैं कुर्सी छोड़ देती हूँ।